पुलिस के हाथों पुश्पा की हत्यात्य अप्माओं की वज़से आप देख सकते हैं जित्तुरों तिरुपती के कई लागों में दंगे शुरू होगा पुलिस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पुल से लगपट शोट पर मिले आठ गोलियों के लिशा ए ये क्या कर रहा है तुँ गोलियों से घाल पुश्पा हुआ तिरुपती जिल से परा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलियां पुश्पा कम भी रूप से जख्मी गवा है शेशा चलम की जंगलों में पुश्पा को दूनने के लिए पुलीस ने एक्स्पेशन यूने डिपलोई की है अब पस यही देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह का माता था पल तुमाला महिटिये का पुश्पा ने पईसों का क्या करें ठीके शादी पुश्पा ने ही करवाए पर ना है पुश्पा नहीं हमारे लिए घर पर भाए अरे वो आम परीगों को खाना खिला था अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुश्पा आया है अब रोज पुश्पा का जिन पर भरोसा करते है उनसे दुखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़के गलती कर दिया कार्ट देने का था हुझे उसे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी भड़ गई थी क्या पुश्पा नाम सुखे फ्लावर्स अजे क्या पुश्पा नाम सुखे फ्लावर्स अजे क्या राज करने के लिए आया मैं पहारी उपर पुश्पा की कुछ तपड़े बरामत किये फिल्म पुश्पाटू के साथ अलू अजन कुछ ऐसा कर सकते हैं जो उन्होंने पहले कभी नहीं किया ऐसा कहा जाता है कि वो प्रभास की मुवी सालार जो 2023 में तहल का मुशा चुकी है उसकी स्ट्राटजी या उससे पुश्पाटू वाले फॉलो कर सकते हैं अब किस मामले मेंда क्रिश्पाटू उब और किसे मामले की मामले में सालार की यह पार जवाम प्रमोशीब था था और बहुत प्रमयशन था ऐड़ीज़ेंद की बाद किया गया तो पुषपा इसley बार सोच सकते हैं , एसा कहा जा सकता है, तो क्या जिस तरह से Salaar की दो गाने release date से पहले release की गये और दो गाने बाद में रैंगे किया जाएगा अगर पुष्पा तुकि मेकर्स ने सालार की स्ट्राटेजी अपनाई तो ऐसा हो सकता है पर ये सब कुछ इसलिए कहा जाते है क्योंकि सालार वालों को तब किसी भी तरह शूटिंग और सारा काम निप्टाना था पुष्पा की केस में ऐसा बिलकुल हो रहा है कि शूटिंग पूरी नहीं हो रही है और मेकर्स नहीं चाहते कि फिल्म पोस्पॉन हो इसलिए प्रमोशन में टाइम इंडिस्ट ना करने के लिए ऐसी स्ट्राटेजी इस्तेमाल होती है अब सलार वालों ना ठंग से प्रमोशन किया ना प्री रिलीज इवन पर मोवी में दम था बस था इसलिए मेकर्स कॉन्फिडन थे और ठीक वैसे ही पुष्पाटू के मेकर्स भी फैंस कॉन्फिडन है पर सलार वालों ने गल्दी गर्दी की प्रमोशन अवोई कर अब ठी रिक है प्रभास तेल्गोव उनका बज्ज है तो तेल्गोव में प्रमोशन करने की ज़रूरत नहीं है पर बाकि मारकेटs specially हिंधी मारकेट में प्रमोशन करना काम पलसरी है प्रभास यह नहीं किया जिसकी वज़े से भी सलार की कलेक्शन पर असर पड़ा है जाओ प्रमोशन वाला रिस्क बिल्कुल नहीं ले सकते, वरना ये फर्स्ट रहेंगे. देखते हैं अब क्या होता है, बताएं में कॉम्में सेक्षिन में हम फर मिलेंगे एक नई वीजियो के साथ, तब तक हुश रही है, और सेफ रहे हैं. साथ सूपर स्टार अलुवर्जुन की फ़ल्म पुश्पा का सीक्वेल इस साल 2024 में रिलीस होने वाला है. पुश्पा 2 दरूल साल 2024 की मोस्ट अवड़ेट फल्म में से एक है. अलुवर्जुन की फ़ल्म 15 अगास को सिरीमा घरो में रिलीस होने जा रही है. Pushpa 2 के makers ने firm की excitement बढ़ाने के लिए countdown शुरू कर दिया है Pushpa 2 का countdown makers ने एक post शेयर करते में शुरू किया Pushpa 2 दरूल के production house माईत्री ने अपनी official social media handle पर Pushpa 2 के लिए नया poster launch किया है ये एक countdown poster है इस post पर बताया गया है कि firm के release में आप केवल 200 दिन बचे हैं साल 2021 में Pushpa The Rise की record तो सफलता के बाद अब Pushpa 2 दरूल सिनेमा घरों में आनी जा रही है Film makers ने countdown शुरू करते में शानदार के option भी लिखा अलू अर्जुन की film के sequel को लेकर hype भी जोरो पर है नाशनल अबॉर्ड बनर अलू अर्जुन Master film makers सुखुमार गौरा नर्दरशित इस sequel में रूल करने के लिए लोटा है Film में अलू अर्जुन के साथ रश्मिका मंदाना भी नजर आने वाली है वहीं आक्टर पहद फासल भी film का हिस्सा है साल 2024 में स्वादसपा दिवस के मौके पर film रूलीस होने जा रही है माल क्रीम की makers दर्शकों के लिए एक कम्प्लीट एंटर्टेंटमेंट देने के लिए तयार है अलू अजुन के film का फैन्स बेस अपरी से इंतेजार कर रहे हैं पुशपाटू का फिर्स पोस्टर मेकर्स ने साउर सूपर इसे प्री सपी इस सत्विह को ऐग राइक आने का रिकॉर्ड बन चुका है अब 200 दिन बात फिर्म बड़े पारती alors Nuuj sizing का उपुशपाटू से अलू अरजून की एक कौतो इंटरनेट पर च्षाग गई है सोचल मीडिया पर बारल हो रही लीग पोटो में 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 एक वीक तक मनाया जाता है लास्ट डे के दौरान मेल सीमेल्स की रूप में तैयार होते हैं और गंगम्मा के रूप में दिखाई देते हैं यह देता बुराय के नाश करने वाले हैं नर्देशक सुकुमार की पोश्पद राइस समब 2021 सिनेमा करों में रिलीस होई थी और उस स पर उनका सकेंड पार्ट भी तैयार किया चा रहा है दोस्तों आपको पुश्पट्टु का कितना इंतंजार है हमें कॉमेंट्स की तरूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियों को लाइक और शेयर करें पुश्पटु के पोस्ट और इंट्रोडक्टरी वीडियो आने के बाद पुश्पट का करेदार तो मिस्टीरियस लगा ही लेकिन जिस करेदार को सब ने ढूंटा वो श्रिवली नहीं बलकी केश्वा का था जो पुश्पटु की साथ उसकी जौनी में पहले से ही रहा और अब इस करेदार के बारे में मार्केट में कई सारी बादी फैल चुकी है तो चलिए देखते हैं क्या कहा जा रहा है केश्वा के बारे में तो सबसे पहले तो ये कहा जा रहा है कि केश्वा पुलिस का आद्मी है जो पुश्पट जैसे लाल चंदन के स्मगलर्स पर जासू उसे दोखा दिया है तो उसे छोड़ी का नहीं इसके बाद एक थेओरी ये भी है कि केश्वा कुष्पा के आगे पीजे घूमता रहता था वहीं उसका सबसे बड़ा दुश्मन बन रहता है और अब उससे संदिकीट का मालिक बनना होता है इसलिए वो पुष्पा से बगाव कि मालत की और दुश्मनों से हाथ मिला यह था थैरी इसल्सिला ही पर खत्म नहीं होता एक और थीआड़ी हे और उसके हिसाब से पुष्पा की स्टोरी को नारेडि किया चाह रहा है और ऊरेड़ कर रहा है किश्पा की ऱी तीसरे पाग भार बशipा की पाट की छीनग की पुश्पार 2 की शूरिंग जोरो शोरो से चल रही और अभी से पुश्पारू ने मोस्ट आंटिसिपेटिड मुवी की लिस्ट में अपनी जगह बना ली और अगर ऐसा ही रहा तो आने वाले साल में 15 अगस्ट पर जू बॉलिवुद वसस साउथ मुवी का जो ख्लाश होगा यानि सिंगम अगेन वसस पुश्पारू उसमें भी सालार आगे रह सके खेर बाब बता आप कि इतने एक्साइडर उस मुवी को लेकर हम फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ बाबाई वुश्पारक्टस के साथ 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 इंडिन सुरीमा के लेए बी काफी लगी साविट हुई तशने बाकी की साथ इंडिन फिल्म्स के लिए रास्ता बनाया और उन्हें जिर्प इंडिया में ही नहीं बलकि वर्ल्ड वाइड फेमिस गराया और 400 CR की मासब कमाई साथी साथ अलू अजुन की स्वाग और अश्मे का मंदाना की ब्यूटी की दिवानी बन गए खबर ये है कि साउथ इंडिन ट्री बाद जो आते ही नाशनल क्रश भी बनी वो साई पल्लवी पुषपाटू का हिस्सा बनने चाह रही है जी हाँ, फिल्मी दुनिया में इस खबर ने जोर पकड़ ली है कि साई पल्लवी ने पुषपाटू की कास्ट को जोइन कर लिया है और उनकी फाहत फासल के साथ पैरिंग होगी बताया चाहर है कि उनका पुषपाटू में एक्स्टेंडड कामी होने वाला है पुषपाट रूल की शूरिंग शुरू है और खबर है कि साई पल्लवी जल्ब ही मुवी की कास्ट को जोइन करने वाली है हाला कि इस बात को लेकर अभी कोई ओफिशल कान्फरमेशन नहीं दी गई है ना तो मुवी मेकर्स और नहीं आक्षरस ने इस पर कुछ कहा है नहीं ट्वीट किया है लेकिन ट्वीटर पर शांस ने इस बात को लेकर अपनी एक्साइटमेंट शो की है कि आईकोनिक साइटम पलवी को अलू अर्चुन के साधिक ना कौन पसंद नहीं करेगा साथि अलू अर्चुन ने पुछपाटू के लिए हाईटराबाद में जिधारा एपिसोड की शूटिंग पूरी कर ली है जिसके बारे में उन्हों ने मंगला वारम के प्री रिलीज इवन्ट में बताया है पर वो अजशीफ गेस्ट इंवाइट थे और ये उनका नैशल अवाज जीतने के बाद पहला पप्लिक इवेंट भी था उन्होंने कहा कि पुछपा तुम्हें जिधारा एपिसोड एक मेन हाइलाइट होने वाला है जिसका फर्स लोग पोस्टर तो हम देखी चुके हैं और इसके बारे में उन्होंने ज्यादा बात नहीं कि और कहा कि 15 ऑगस्त को मोवी देखने के लिए तयार रहेगा और वो तभी इस बार ज्यादा बात करेंगे लेकिन साथी साथ उन्होंने अपने फैंस का आभार व्यक्त कि और कहा कि आने वाले वक्त में वो अपने फैंस को प्राउड फील कराने वाले तब काफी सारे लोग ओफेंट हुए थे और उनका ही कहना था कि यह सही नहीं है ठायर अबाब हो तब कितने एक साइटेर उस मोवी को लेकर हम फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ बाबाई शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को धूड़ने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट देपलोई की भावरा पेट के पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कुछ पर पुश्पा की मेकर्स की एक बात ना बड़ी अच्छी लगी कि भाई कुछ भी हो यसे कुछ लोग बच भी जाते हैं सालार की तरहा पर इस बार पुश्पार्टू वाले रिलीस ने रिलीस होने ही वाली है और इसके लिए डर्क्टर सुकुमा ने पुश्पा की शूटिंग माई 2 24 तक पूरी करने का पैसला किया है तब तक वो रिलीस होई फिल्में NTR की देवरा और प्रभास की कल की टूइट 9880 का फीडबैक भी देखेंगे और फिर फिल्म में कोई ना कोई बदलाओं जरूर करेंगे पर इसके बाद पोस्परोशक का काम शुरू होगा और फिर प्रमोशनल अक्टिविटीज शुरू हो जाएगी तरहसे बहुत लोग ना इसका रिजन ही अलु अजुन है अलु अजुन का फैन बेस ना काकी जादा है अलु अजुन का है नौट मार्केट में बाभुबली के प्रभास और के जिएव के यश्य बहुत पहले से है और अभी तक मेंटेंड है यह बास सही है कि सुकुमा डारेक्टर एसस राजा मॉल अजुन के तदह नौट मार्केट पर उतना है उतना है पर अलु अजुन के स्टार्डम से और हैप से बालेंस हो जाता है अब इसका टीजर हमने देख लिया है चुँकि सोशल वीडिया पर तबाही मचा चुका है इसके साथ साथ दोस्तों अब प्रमोशन से जबर्दस रह तो उसे ना माजिक क्रेटर करें से ओई रहो सकता है चासे अप्रटू ने माजिक क्रेट क्या रहा स्कूसे वैसा ही वैसे भी जब आप्टर ओफिन की तीम को ये समझ में आता है कि कि इस मार्केट में कौन सी प्रमोश्तिव साथेजी वर्क करेगी तो उनका हाइप बढ़ जिसे वो लोगों के साथ इमोस्नली अटाच हो सके वी बड़ा प्राक्टर है जो पुष्पा की प्रमोशन की वक्त नाजरा आया था अलू आरजुन हो रामचरन हो एंटी आर हो राजा मॉली हो इन्हें पता है दोस्तों कि अब स्पेसिफिक मार्केट में लांग्वज को अगर यही बात कोई बॉलवड अक्टर साउध इंडोस्टी में करे ना तो वहां के ओडियर्स भीना खुष वजाती है यानि कि इंप्रेस हो जाती है तो यही पढ़ना इस बार भी आजमाया जाएगा पूरे दर से और अक्टरेस दश्मिका बंदाना तो पहले से ही बॉल अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें असली कहानी क्या है पुषपाटू से अलू अरजुन का फस्ट लुक पोस्टर रिलीज हुआ तेड़ी गर्दन किये पुषपार आज नीले रंग में पुता शरीर पर साड़ी एक हाथ में पिस्तॉल लेकिन उसी हाथ के नाखुनों पर नेल पॉलिश लगी है हाथों में चमकते गोल्डन कंगन है गले में कच्चे नीबू की माला इस लुक की शोबा बढ़ाने का काम कर रही है अलू अरजुन का ये लुक चौकाने वाला था लोगोंने उमीद की थी कि वो अपने सिगनेचर पोस में दिखेगा हाथ में बंदूक बदन पर लूंगी बांदे य से करनाटक और आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है साथ दिनों तक चलने वाली गंगंमा जातरा हर साल मई के महीने में मनाई जाती है इस दोरान भव्वे पुजा की जाती है कुछ जगा देवी का प्रसाद के रूप में मासाहारी भोजन चड़ाया जाता है साथ में से बीच के दो दिनों में यातरा निकलती है जहाँ पुरुष अपना भेश बदल कराते हैं महीलाओं की तरह सज कर उनकी तरह शिंगार कर इस यातरा में हिस्सा लेते हैं संभव है कि पुशपाटू में अलू अर्जुन का गिरदार भी ऐसी यातरा में हिस्सा लेरा होगा तब ही उसने ऐसा वेश धरा हो लेकिन तिरूपती में मनाई जाने वाली गंगंमा जातर की कहानी बिलकुल विप्रीत है लोग मानते हैं कि किसी जमाने में तिरूपती और आसपास की इलाकों पर पले गुंडेलूर नाम का एक आदमी राज करता था एकदम उने पर एक सुन्दर महिला बनी पले गुंडूलू की नजर उन पर पड़ी उसने उनके साथ दुर्वेभार करने की कोशिश की देवी ने बदले में उस पर हमला कर दिया लेकिन वो बच निकला जाकर किसी अग्यात स्थान में छुप गया उसे बाहर निकालने के लिए द अभी गंगंमा देवी ने उसे मार डाला अगर पुश्पा 2 में पुश्पा राज जात्रा में हिस्सा लेता है तो मुम्किन है कि अपने किशी दुश्मन को मारने के लिए ही ऐसा करेगा दोस्तों आप कितने एकसाइटेड है पुश्पा 2 के लिए हमें कमेंग बॉक्स में आपनी राइज जरूर बताए और देखते रही है हमारा चानल पॉलिग्राज स्टूडियोज अबरूल पुश्पाका रिलीज डेट अनाउंस करते ही पुश्पा के मेकर्ज ने बहुत बड़ा क्लैश कैसे मोल लिया अलू अर्जुन की पुश्पा 2 की रिलीज डेट आ गई है इस फिल्म के मेकर्ज ने वही वीकेंड चूस किया है जिस पर गदर 2 रिलीज हुई थी ये फिल्म 15 अगस्त को सिनेमा घरों में लगेगी इस रिलीज डेट की अनाउंसमेट के साथ ही पुश्पा 2 के मेकर्ज ने बड़ी क्लैश मोल ली है क्योंकि इसी दिन अजे देवगन रोहिद शटी की सिंगम 3 रिलीज होने वाली है पुश्पा 2 के मेकर्ज ने रिलीज डेट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीज किया इसमें अलू अर्जुन ने परपल कलर की कमीज पहनी हुई है उनका चेहरा नजर नहीं आ रहा है सिर्फ उनका हाथ दिख रहा है जिसमें उनोंने तीन सोने की अंगोठिया पैनी हुई है और कानी उंगी पर नेल पेंट लगा हुई है और खून के कुछ छीटे नजर आ रहे हैं दूसरे हाथ से संभवता वो सिगरेट पी रहे है उसी के धुए से उनका चेहरा चुपा हुआ है पुश्पा 2 के इस पुश्पा 2 को देखकर लग रहा है कि मेकर्स ने पुश्पा राज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है शायद उस कैरेक्टर को थोड़ा feminine touch दिया गया है या कुछ और angle भी हो सकता है पहले तयारी थी कि पुश्पा 2 को 2022 में रिलीस किया जाएगा क्योंकि फिल्म के कुछ हिस्सों की शूटिंग पहले ही हो चुकी थी तब ही KGF 2 रिलीस हुई उसके बाद मेकर्स ने पुश्पा 2 को दोबारा से शूट किया इसलिए उनोंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया पताया जा रहा है कि पुश्पा 2 के आदितर हिस्सों की शूटिंग हो चुगी है मगर काम अभी पूरा नहीं हुआ है मेकर्स किसी किस्म की जल्दबाजी नहीं करना चाते इसलिए उनोंने फिल्म को पूरा करने के लिए बकाइदा एक साल का समय लिया है वो अपनी पिक्चर 15 अगस्त 2024 को रिलीस करेंगे 15 अगस्त को गुरुबार पढ़ रहा है ऐसे में फिल्म को चार दिन का लंबा एक्स्टेंडड वीकेंड मिल जाएगा दिक्कत यह है कि इसी तारीक के लिए रोहिद छटी की सिंगम 3 भी स्केड्यूल्ट है रोहिद बता चुके है कि ये उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है इस बड़े बजट और भहंकर स्केल पर बनाया जा रहा है प्लस उन्होंने अपनी पिक्चर में तकरीबन आधी हिंदी फिल्म इंडस्टी को कास्ट कर लिया है सिंगम 3 में अरजे देवगन के सातक्षे कुमार, रन्वीर सिंग, दिपिगा पादुकोन, करीना कपूर और टाइगर श्रॉफ जैसे अक्टर्स नजर आने वाले हैं ये तो प्राइमरीरी कास्ट हो गई, बाकी रोयचेटी, कॉमेडी, गैंग भी इस फिल्म का हिस्सा होगी वहीं पुश्पा 2 में अल्लू अरजुन के साथ रश्मी का मंदाना पहाद फासिल तो होंगे ही उनके साथ साई पल्लवी, जगपती बाबू और प्रकाश राज भी जुडेंगे पुश्पा दराइस के लिए अल्लू अरजुन को बेस्ट आक्टर का डैशनल अवार्ड मिला है वो ये अवार्ड पाने वाले पहने तेलिगू आक्टर है खैर पुश्पा टू को रंगस थलम फेम सुकुमार डाइरेक्ट कर रहे है आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे पुश्पा टू या सिंग्णम थ्री हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और देखते रहे हमारे चैनल पॉलिग्राद स्टूडियोज कुछ को ज़ता है हुई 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 मेरे बात करने का वक्त ही है अब मैं जो भी बात करूगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूगा पुषपा नाम सुनके फलावर समझे क्या फलावर में फायर है मैं पुषपा दारूल से अलु अरजुन का अलग और डबल रुमांचित करने वाला कियोदार देखने को मिलेगा पुषपा दारूल में दर्शुको को काफी कुछ नया देखने को मिलेगा पहले पार्ट में पुश्पा ने शिखावत को धमकी दी थी कि शरीर पर वर्दी तो होगी लेकिन उसकी कोई नहीं सुनेगा ना उसकी इज़त करेगा वहीं दूसरे पार्ट में कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा जिसमें देखने को मिलेगा कि गाउं वालों का भला करने वाला पुश्पा को पुलिस के जरीए जेल में डालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा पूरा गाउं पुलिस प्रशासन के खिलाफ खड़ा हो जाएगा पुश्पा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे पुश्पा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोड़ी जमेगी दूसरे पार्ट में श्रीवली एक बच्चे की माँ बनेगी इतना ही नहीं पुश्पा अपने दंपर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की तूती बोलेगी वहीं जॉली रेड़ी जो पहले पार्ट में लगबग मौत के मूव में पहुच गया था पूरी फूर्ती के साथ वापसी करेगा इस मूवी में शीनू की पत्नी दक्षाइनी ओर्फ अंसुया भारदवाज भी अपना दमखम दिखाएंगी एक्षिन ड्रामा फिल्म पुश्पद अर्डाई साल 2021 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उभरी इस फिल्म ने भारतिये बॉक्स ओफिस पर तीन सो करोड रुपे से ज़्यादा की कमाई की याद हो कि इस फिल्म में श्रीवली, सामी, सामी और उउंटवा जैसे ट्रैक बड़े पैमाने पर चाट बस्टर्स के रूप में उभरे वहीं इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इन सूपर हिट गानों की सीक्वल की भी बात आती है तो फैन्स इससे काफी उमीद रखते हैं बीएसपी पुश्बा दरूल के लिए ट्रैक तयार करने के लिए लोटे हैं इसी को लेकर संगीत कार ने अपने लेटेस्ट इंटर्वियू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तयार कर लिये हैं वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में साजा करते हुए DSP ने कहा हर कोई पुषपा 2 फिल्म और उसके संगीत का इंतजार कर रहा है मैं वास्तव में उस प्यार के लिए शुक्र गुजार हूँ जो सभी ने हम पर बरसाया है जिस तरह से निर्देशक सूकुमार सर ने कहानी लिखी है वो अधभुध है हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत मेहनत और लगन से काम करें हैं DSP ने पुषपा के समान था रूत प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइस को लेकर कहा हम पुषपा 2 में उवन टवा के किसी भी रिप्राइस को नहीं देख रहे हैं लेकिन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पहुत सर प्राइस पर काम चल रहा है मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को पुषपा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिगराद के फिल्मी कलियारिन पुषपा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिज्निस कर लिया है पुषपा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की लेकिन अभी भी बॉक्स ऑफिस पर कमाई का सिलसला जारी पुषपा के गाने और संबाद सब कुछ काफी हीट रहा है पुषपा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गोल्ड माइन्स टेली फिल्म्स के डारेक्टर मनिश सा का हाथ जिन्होंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर हिंदी में रिलीज किया साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेल्ट में काफी पसंद किया गया और पूरा देश पुसपाटू के आने का इंतजार कर रहा है। हाली में मनीश राह ने एक इंटर्विव में पुसपाटू की रिलीज डेट से लेकर सूटिंग सेडियूल को लेकर जवाब दी। दिये के इंटर्विव में मनीश राह ने कहा कि पुसपाटा राईज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई। पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था। लेकिन क्रिसमस के बाद इस फिल्म ने हिंदी ब में कब और कितना समय लेगा। उन्होंने साफ कर दिया कि पुसपा 2 इस साल रिलीज नहीं हो पाएगी। इस लंबी फिल्म की सूटिंग में समय लेगा। उन्होंने बताया कि पुसपा 2 की सूटिंग करीब 250 दिन तक चलेगी। पुसपा के पहले भाग की सूटिंग 210 दिन पुष्पा बाहु बली टू का रिकार्ट तोर देगी लोगों का तो ये मानना है कि जो पुष्पा टू रिलीज होगी तो वो फ्लोर पर 500 करोन नहीं भलकि 1000 करोन तक का बिजनिस कर सकते तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताएए कि आप पुष्पा टू 1000 करोनी फिल्म ब देख लिया है क्या वाकई ये KGF को टक कर देने को तैयार है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्ट्यूडियो वैंसो निकजार दोस्तों पुष्पा के लिए फैंस की एकसाइटमेंट बढ़ती जा रही है और अब इसका जो काम है वो आगे भी बढ़ है और एक साउथ की सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिर्म का आधावाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये KGF को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता देए ये आक्टर है बुची बाबु इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिर्म उपें से ल लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को देख कर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात KGF की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी सार रुलीस होना है फिल्म के पहले पात ने पूरे देश में तहलका मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बाबु की जो पसंद को दर्शक कि तुल्ला के जीएफ से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि के जीएफ कभी अलगी स्वयर कि उसका दूसरा पात आने वाला है और लोग जो है वो बेसबरी से इंदधार कर रहे हैं अगर मोस्ट अवेटेज फिल्म बोला जाए तो के जी उड़ी एक ट्रेलर रीलीस कर दिया जो की धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता है आपको इतना वेट है पुश्पा का और क्या लगता है अगर पुश्पा और के रश्मी का मंदाना से क्यों हुई ओडियन्स खफा? क्यों रश्मी का मंदाना की कही एक बात में उन्हें नेटिजन्स का निशाने पर खड़ा कर दिया गया है? मैं फ्रेंक आप सभी का स्वागत करती हूं बाली गुरेट सुडियोज में पुषपा इडिया की अपकमिंग पैन इडिया बजट फिल्म एक्शन थ्रीलर फिल्म है जिसके लिए ओडियन्स पेहद ही एक्साइटिड है एक तो बाहु बली और केजियेफ के बाद फिर उन्हें साउथ इंडिस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेन्मेंट की सोगात म मिलने वाली है उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्टार अलू अर्जुन है इसके अलावा इंडिया की प्रेजेंट क्रश दे क्यूटी रश्मीका मंदाना भी इस फिल्म में उनके साथ नजर आने वाली है जाहिर है एक्साइटमेंट का लेवल साथवे आसमान पर होने वाला है लेकिन क्या आपको पता है कि मंदाना की इस गलती के बारे में जो शायद इस पूरी फिल्म के लिए खत्रा बन सकती है तो क्या है वो दरसल कुछ साल पहले जब रश्मीका के करियर उडान के लिए पंक फैला ही रहा था तब एक इंट्रव कर दिया उनके इसके नाम से पूरे मीडिया को हिला कर रख दिया आखिर में हार कर खुद रश्मीका ने यश के फैंस को एड्रेस करते हुए लेक्टर लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि वो किसी के डिस्रेस्पेक्ट नहीं करना चाहती थी उन्होंने अपने फैंस से ये सब तुरंत रोकने को कहा था उन्होंने कहा कि वो रश्मीका एक दूसरे को परसनली नहीं जानते हैं और किसी को भी किसी के बी बारे में उपिनियन्स रखने की पूरी अजादी है इसके उनके बिहेवियर में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी रश्मीका को उनके नाम पर हैरेस करें ये सब कहा केजीय स्टारर येश ने आप सोच रहे होंगे कि ये बात तो पुरानी हो गई है लेकिन अब जब रश्मीका और येश दोनों ही स्टार्डम की उचाईयों पर है तो अकसर उनसे जोड़ी खबरे यूँ ही सर्फिस पर आ लगता है क्या पुष्पा की सक्सेस पर भी असर ढाल सकता है ये फिर फिल्म बिन चुका है और एक साउथ की सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधाबाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वह भी करारी वाली आपको बता ये आक्टर है बुची बाबु इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लाइउन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी था वहीं मीरिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग दे ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुष्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुष्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबु की माने तो एक देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बागपु की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कायव ऐसा होता है कि नी क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है अगर बुची बाबु ने कि सीथी तुल्ला के जीएफ से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि के जीएफ कभी अलगी स्वैक यह दूसरा पाट आने वाला है और लोग जो है वो बेसबरी से इंदजार कर रहे हैं अगर मोस्ट अवेटेज फिल्म बोला जाए तो के के जीएफ है तो ऐसे में अगर पुष्पा रिलीज होती है तो यह देखना दिल्चस्प होगा कि क्या यह के जीएफ को टकर दे पाएगी साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो और ट्रेलर रिल हो रही लाग महनत पर भारी तो हाई गाइस में हुष्ट्रिया रोरा आपके आज की होस्ट आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पॉलीच वीडियो में तो चलिए बिना जादा वक्त गवाए शुरू करते हैं आज की वीडियो अब वो दिन चले गए जब फ फैंस कर रहे होते हैं और इन फिल्मों में पिछले कुछ समय से साउथ इंडास्ट्री ने लीडिंग प्रिजिशन हासिल कर रखी है इन्हीं मोस्ट आंटिसिपेटड फिल्मों में से एक है साउथ सूपरस्टार अलु अर्जुन की अपकमिंग आक्शन थ्रिलर फिल्म पाखिर क्या है पुरा मामला जानने के लिए हमारी इस वीडियो को अन्त तक जरूर देखेगा और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इस कॉंट्रोवर्शिल कहानी की शिरुवात होती है एक ट्वीट और एक अनौंस्मेंट से वैसे तो अलु अर्जुन के फैं पे मनाने अलु मुंबई गए थे जहां वास किसी काम में बुजी थे ये वाकई उनके लिए एक हार्ट वामिंग सप्राइज था जो कि कुछी समय में अलु के फैंस के लिए इतना बड़ा शौक बन गया एक्चली वास ने अलु की कुछ अपकमिंग फिल्मों की अनौंस् सोच रहे होंगे कि अक्टर के पास इतनी फिल्में होना तो खुशी की बात है लेकिन इस अनौंस्मेंट ने अक्टर को मुसीबत में डाल दिया पहला कारण तो ये कि अक्टर्स अक्सर अपनी फिल्मों की अनौंस्मेंट यू नहीं करते हैं अनलेस उन पर काम जल्दी प्रोच किया गया था अब पूरा सिने वर्ल्ड और मीडिया इस अनौंस्मेंट के पीछे के मकसद को जानना चाहता है कि क्या ये प्रेड्यूसर्स को आक्टर की अवेलेबिलिटी के बारे में बताने के लिए एक स्टंट था या फिर बाकी आक्टर्स को कॉम्पिटिशन देने के लिए जिनके आपकमिंग फिल्मों की लाइन काफी लंबी है अब डर तो यही है कि कहीं स्टंट का अलू के करियर पर बुरा असर ना पड़े और लोग उन्हें लाइम लाइट और दिखावे के लिए डेस्परेट ना समझे तो चलिए आप हमें चल्दी से कमेंट करके बताईए कि आपको क्या लगता है क्या यह एनाउंस्मेंट सिर्फ एक एक इकसाइटेड और सपोर्टिंग फ्रेंड की मिस्टेक थी या एक प्रॉपरली स्ट्राइजाइज एजेंडा अपनी राएं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको हमारी आज शेर्स जरूर कीजेगा तो दोस्तों बाहुबली के ग्रेंड और और उसके बाद के जीएफ की सुनामी के बाद अब ऑन स्क्रीन पुश्पा उतर रही है अपना कहर जमाने पुश्पा डार्टर सुकुमाद वारा नेदेश एक मूवी है जिसको एक पान इंडिया रिलीज मिलने वाली है और खास बात यह है कि इस मूवी की लीड रोल में हमको अल्लू अर्जुन नजर आने वाले हैं वैसे तो अल्लू अर्जुन का फान बेज इंडिया में काफी समय से पूरे भारत भर में फैला हुआ है लेकिन हाँ इसका हाइस प्रपोर्शन साउथ के दर्श प्रभास को क्या अलू अर्जुन टकर दे पाएंगे बात दरसलिये है कि अलू अर्जुन को प्रभास के पराबर आने के लिए प्रभास के ऊपर चड़ना पड़ेगा अब मैं जानती हूं आप काफी कंफ्यूज हो गये होंगे लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़े पुष्पा के बारे में तो दोस्तों जैसा कि आप जानते ही है कि पुष्पा रेट सांडल बूड की स्मगल की कहानी होने वाली है जिसमें अलू अर्जुन काफी खास करिदारों में नजर आने वाले हैं जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाइप्रोफेशन अब खास बात यह है कि बॉक्स ओफिस पर बाकी कॉंपेटिशन और क्रिटिसिजम के साथ साथ उनको एक बहुत बरी डकल मिलने वाली है प्रभास की मूवी सलाज से तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं पुष्पा का सबसे बड़ा कॉंपेटिशन क्रिटिसिजम या इन दोनों फिल्मों के बीच में काफी ऐसी चीज़ें हैं जो कॉमन हैं पहली बात तो यह कि दोनों के दोनों साथ के बहुत फेमस आक्टर्स हैं और बॉलेवर्ट में अपना नाम जमाने की फोश रिश्में हैं वहीं दूसरी तरफ यह बात भी सामने आती है कि दोनों की म माइन कहा जाता है अब पहली बात तो यह है कि हम जानते हैं कि पुश्मा एक स्पगलर से जुड़ी कहानी है लेकिन क्यूंकि शूटिंग फिल्म की कोल सीटी जैसी जगा पर हो रही है तो हम लोग यह कैस लगा रहे हैं कि शायद सलार में भी हमको कुछ ना कुछ स्मग्री से रिलेटेट ज़रूर मिल जाए अब अगर वहीं बात करें सिर्फ इन दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अब भी ऐसी है जो कि गोल्ड पर अपना कबजा दावाने की कोशिश कर रही है तो दोस्तों अब ऐसा नजर आता है कि फाइनली फिल्म के मेकस मुझे द और सबसे बड़ी बात है कि फिल्म की रिलीज कैसे रहे हैं और वो कितनी टकर दे पाती है प्रभास की मूवी सलार को और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से जाधा इत करना पड़ेगा अपने मूवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टांडर्ड के करेंट आ सकें अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियंस अब ही रोस को सर्फ हीरो के आरक्टर में नहीं देखना चाहती उन लोग को पसंद आता है कि अगर नेगेटिव करक्टर को एक्स्प्लोर करने का मौका मिले और सबसे खास बात यही है कि तीनों मूवी में कह उनके एक्स्प्लोरेशन के ऊपर ही मूवी घूमने वाली है अब इतनी सारी सिमिलारिटीज और आज पास की रिलीज देखना होगा कि किस मूवी को कैसा ओपिनियन मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं बेस्स्मगलर काताज तो दोस्तों आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें कैसे एक बार फिर पुष्ट पाने लिए के जेव से इंस्पिरेशन क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलिंग डैर स्टूडियोज में पुष्पा अलू अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसमें लॉरी ड्राइवर बने अलू अर्जुन तो रैट सैंडल्वुट की तसकरी करते हूए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलू अर्जुन और रश्मी का मंदाना की जोडी को एक साथ देखने को मिलेगा अलू की दूसरी फिल्मों से बिलकुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अवतार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर में टिकेट बिखती है और यह एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिखने का इस बार उन्हें रग्यदवदार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिल्कुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उभरी एक्साइटमेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एक्साइटमेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन? जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसिंटली जुड़े आक्टर फ़हाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मिका मंदाना के डाय हार्ड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस न्यू इंक्लूजिन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फ़हाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफीशिल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फ़हाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ओफ मॉलिवूड के नाम से इंट्रिडियूस किया गया है जैसा की वीडियो में बताया गया है कि फ़हाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है इसलिए वो किसी ऐसे एक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियन्स को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बल्कि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़र आ रही है ऐसा हम नहीं कह रहे बल्कि ये इस न्यू से इंप्रेस्ट फेस्ट का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अरजन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आखों से भी अक्टिंग कर सकते हैं अलू अरजन के फैन्स वागई लगी है कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमेंट में बताएं कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटन है और अगर आपको ही है पुष्पा और केजिये फे बीचाप कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनट पुष्पा अलु अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर रही इस फिल्म में नैशनल क्रेश रश्मे का मंदाना को एक रीडिंग लेडी का कास्ट किया गया इस फिल्म को लेकर ओडियंस में जितना क्रेश है उतना ही तनाव ही है तनाव इसका कि KGM सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी है दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंट्स को और इस दर्शुकों के सामने रखे जा चुके हैं लेकिन एक बार फिर क्यों इन दोनों के तक्रार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी वीडियो को पूरा जरूर देखिए को और अगर आपको मारा वीडियो पसंदाए बिस लाइक शेयर करना भूब करना बूलेगा हमने अपने पिछले ही वीडियो में आपको पुश्वास में जुड़ी एक एहनम खबर दी लिए कि इस फिल्म के लिए म्यूजिक कंपोस करने की जिद्दारी बेरी पॉपुलर और सक्सेस्पूल म्यूजिक कंपोसर डेवी शंकर प्रसाद के कंदों पर डाली जाती है जि मुसीबत यह है कि गाने से फिर एक बार केजिये फैंस और पुश्वा फैंस आमने सामने ख़रे नजर आ रहे हैं जैसा कि आप सब लुग जानते हैं कि केजिये के सक्सेस के पीछे न्यूजिक कंपोसर अभी पसरूर का स्पेशल कॉंट्रिब्यूशन था जिनकी कॉंपु बिएक पाइट वे उटकी तौर पर देख रहे हैं और चानता चाहते हैं कि दोनों मेर देंस जिया आप सूच रहे होंगी कि गाने से सभी फिल्मों में होते हैं इसमें के जी पनेक्शन क्या है लेकिन आपको बताते कि गाना दियस्पे ने लिखा है वह सेशली फिल्म में अर्लू अर्चुन की क्यारेक्टर को एक्स्प्रोइन करेगा जी और वो थी एक पार पार तरीके से और अगर आपको याद हो तो KGS में भी सलाम रॉकी भाई नाम से एक गाना रखा गया था जिसे और पसंदी किया था और आज भी कई बार किसी ने किसी स्वैग वाले वीडि है और दोनों फिल्मों से आप किसको वेड देना चाहेंगे बताइए हमें कमेंस में करेक्टर अलू अर्जुन और रश्मिका मंदाना स्टारर कुश्पा ने अनौंस्मेंट के बाद से ही सब की नजरें अपनी ओर कर रखी हैं इसके बाद फिल्म के टीजर को भी फैंस का पीता हाशा प्यार मिला जिसमें अलू अर्जुन के रग्ड लोग को तो खास तोर पर काफी अप्रीसियेशन्स मिली फिल्म एक आक्शन त्रिलर होने वाली है जिसमें रेड सैंडल वुड की स्मगलिंग की कहानी दिखाई जाएगी फिल्म का क्रेज अलरड़ी अपने एक इस्तों के साथ शेयर करना फिल्कुल ना भूलें तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि किसी भी इंडियन फिल्म की सक्सेस में फिल्म के गानों का खास हाथ होता है और खास कर अगर आपकी फिल्म में डांसिंग सूपरस्टार अलू अर्जुन हो जिसका एक स्टेप भी बन जाता है तब तो फिल्म के गानों पर ध्यान देना उतना ही जरूरी होता है जितना की पूरी फिल्म पर और इसी खास जिम्मेदारी को निभाने के लिए मेक अजने फेमस म्यूजिक कंपोजर देवी शंक प्रसाद के दरवाजे घटकट आए हैं खबरे आ रही हैं कि द वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किया जाएगा तो आपको बता दे कि देवी शंक का प्रसाद इससे पहले भी अनंदम कालू सुको वालनी मन मधुदू वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉम्पोजिशिशन इंडास्ट्री को दे चुके हैं जिसमें से आर्या तो अलु अर्जुन की ही फिल्म है इस तरह इन दोनों की कॉलाबॉरेशन तो अल्रेडी हिट रही है देवी सर को इंडास्ट्री के वन आफ दी मोस्ट सक्सेस्फुल म्यूजिक डैरेक्टर्स में गिना जाता है और शायद यही कारण है कि सुकुमार ने अपनी पैन इंडिया फिल्म के लिए इन्हें चुना क्यूंकि इस काम के लिए ऐसे कंपोजर की जरूरत थी जिसकी धुन किसी भी इंडास्ट्री के बैरियर्स को हटा कर पूरी इंडिया की ओडियंस पर एक चैसा ही इंपैक्ट करे जहां शायद शब्दों की जरूरत ही ना पड़े और सिर्फ म्यूजिक ही प्योर इमोशन्स पयान कर डाले और देवी शंक प्रसाद ऐसी कबिल्यत रखने वाले कुछ गिने चुने कंपोसर्स में से एक है यूँ तो देवी शंक प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलो कॉम्पिनेशन समझा जाता है लेकिन रीसेंट सोशन मीड या ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुलारिटी के बाद देवी शंक प्रसाद के कंधो की जिम्मेदारी और भी जादा बड़ी और इंपोर्टेंट हो गई है अब वो इसे कैसे निभाते हैं यह तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा त अतने एकसाइटेड हैं और साथ ही साथ फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चानल बॉलीग्राट स्यूडियोज को सब्सक्राइब भी जरूर करें आज की स्क्रिप्ट राइटर हैं उपासना पांडे बहुत-बहुत-ब अलका मचा दिया है खासकर फिल्म के टीजर और पोस्टर में दिखे अलु अर्जुन के इस नए अफ्तार के बाद अलु अर्जुन के इस नए रफ लुक ने मानो लड़कियों को घायल कर दिया और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में तो उनके लिए तो कि आप जानते हैं कि इस लुक के पिछे चुपा असली टालेंट कौन है नहीं को यहीं हम बता देंगे तो दोस्तों यह चीज तो आपने नोठी की होगी कि हम कई बार आक्टर्स की तारीफ करते हैं वा यार रनवीर कपूर तो पूरे संजदत लग रहे हैं यार रनवीर सि को क्या लुक लिया है हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वह अमिता पच्चन ही थे लेकिन दोस्तों उसके पीछे हुई महनत को रगनाइस करना हम अकसर भूल जाते हैं लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि यह बॉलीगाट स्टूडियो की नगरी है यहां किसी क भी महनत अनकही नहीं जाती और इसलिए आज हम इस रात से परदा उठाएंगे कि आखिर अलु अर्जुन के इस ट्रेंडिंग लुक के पीछे किसका हाथ है दरसल सोशल मीडिया पर तहल का मचा देने वाला यह लुक असल में मेक अप आर्टिस्ट और लुक डिजाइनर प पाजिराव मस्तानी पादमावल जैसी फिल्मों के किरदारों सा लुक पाने के लिए मेक अप टूटोरियल सर्च किये थे या फिर सव नॉट आउट में रिशी और अमिताप सर का लुक देखकर आप भूली गए थे कि लोग असल में दिखते कैसे हैं या फिर गम सारे आइकोनिक पिक्चिर्ज और उनके ये आइकोनिक लोक उनी की देन हैं इतना ही नहीं मॉम हाकरे शिवाय हवाईजादा हाउसकुल 3 बाला पंगा अंदादुन छिचोरे मुल्क पती-पत्नी और वो यसी कई ऐसी फिल्में हैं जिनके एक लंबी लिस्ट साथ हो तो वीडियो को जरूर करें गया लाइक और शेयर और कर दीजिए करने वाले हैं बॉलिवुड में डेब्यू नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चानल बॉलेग्राथ स्टूडियोस के एक फ्रेश नए वीडियो में मैं हूं आपकी होस्ट और द काफी ज्यादा चर्चा में गिरे हुए हैं अलु अचन का न्यू रॉ लुक भी काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है वहीं मुवी की स्टोरी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मार्केट में खड़े हो चुके हैं जहां मुवी को सेकेंड पार्ट में रूलीज करने फर्स्ट मुवी पार्ट के ट्रेलर में काफी ज्यादा अक्शन और तबातोर फाइटिंग सीक्वेंस दिखाये गए हैं इस मुवी में अलु अर्जुन का रोल एक लॉरी ड्राइवर का बताया गया है अब सवाल ये खड़ा होता है कि लॉरी ड्राइवर ज्यादा अक्श लोकेशन में की गई है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अलु अर्जुन को पुष्पा राज मुवी में चिट्टू डालेक्ट में फिल्म के सभी डालोग्स बोलने हैं जिसके लिए अलु अर्जुन अलग से एक लांग्विज एक्सपर्ट से ट्रेनिंग ले रहे हैं ता बताया कि पुष्पा राज में कुछ ऐसा देखनी को मिलेगा जो कि फैंस को काफी ज्यादा खुश कर देगा और पहले कभी नहीं देखा गया होगा रश्मे का मंदाना इस मुवी को लेकर काफी ज्यादे एक्साइटेड भी है उन्होंने मुवी की शूटिंग को लेकर ब पुष्पा राज की शूटिंग का कुछ हिसा तेलंगाना के मोटो गुडेम विलिच में शूट किया गया है मुवी की शूटिंग के दौरान जब फैंस को अलु अर्जुन के वहां होने की खबर मिली तो उनसे मिलने के लिए उनकी सेट के बाहर काफी ज्यादा भारी मातर पुष्पा राज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी उसका कुछ हिस्सा शूट करना बाकि है बीच में 28 एप्रिल को अलु अकाउंट से ट्वीट करके अपने कोविट पॉजिटिव होने की जानकारी भी दी ती जिसकी कारण कुछ दिन तक अलु अर्जुन होम कॉरिंटीन थे जिसे वहां जा मुवी की शूटिंग कुछ टाइम के लिए रुक गई थी ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि फिल्म एस पर स्केडियूल टाइम पर रुलीज कर पाना मुश्किल है तो न्यूज रिपोर्ट के नुसार रुलीज देट पुस्टपोन भी हो सकती है और दूसरी रुलीज देट दशहरा फेस्टिवल या फिर 17 डिसेंबर के आज पास रखी जा सकती है तो वहीं पुष्पा राज का पोश्टर और टीजर अलु अर्जुन के बिर्ट्डे के दिन जुलीज किया गया था लॉंच पर अलु अपने सभी रीजन के फैंसे उनने देर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए उनका शुक्रिया अधा भी किया उन्होंने अपने नौत हिंडिन हिंदी और अदर रीजिन के फैंस के लिए अपना ग्राटिटिउड इंग्लिश लांगुज में बताया और साथ ही हिंदी म में उनकी फैन फालोइंग भी बढ़ती जा रही हिंदी ऑडियंस के बीच इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलने के बाद अलु अर्जन की बॉलेवुड में डेब्यू को लेकर बात चल रही है अलु अर्जन ने अपने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि वो अपना बॉलेवुड डेब्यू जरूर करेंगे उन्ता कहना था कि बॉलेवुड हिंदी इंडस्ट्री काफी मैसिव है और उससे काफी ज्यादा अजमायर भी किया जाता है जिस तरह से हिंदी इंडस्ट्री के अक्टर्स साउट फिल्स में डेब्यू करते हैं फिल्म्स बनाते है वैसे ही वो भी हिंदी इंडस्री में ज्यादा ओडियन्स गेंड करना चाते है और पुश्पा राज के इस मैसिफ प्री रूलीस सक्सर्स के बाद से हे नो ने हिंदी इंडस्री में अपना proba again है अलू अर्जुन हिंदी फिल्स को काफी ज्यादा पसंद भी करते हैं जहां बाकी तेलवू आक्टर्स अपने रीजनल इंडस्ट्री में ही रहना पसंद करते हैं ऐसे में अलू अर्जुन हिंदी फिल्स में काम करने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटन है उनका कहना है कि हर किसी की अपनी चॉइस है और हिंदी इंडस्ट्री का काम भी उन्हें काफी इंस्पायर करता है फिलहाल उनका फोकस अपनी साउथ इंडस्ट्री की अपकमिंग मूवी पर है सबसे ज्यादा उश्पाराज पर है अलू अर्जुन का बॉलिवोड में आजनीव कमर आने के लिए फिलहाल कोई मूड तो नहीं है मगर जल ही वो बॉलिवोड मूवी में नजर आ सकते हैं उन्होंने काफी स्क्रिप्स पड़ी है मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आई अलू अर्जुन को पहले अर्जुन रेड़ी में कास्ट करने के लिए अप्रोच किया गया मगर अर्जुन रेड़ी का उस मूवी में काफी इंटेंस रोल था जिसके लिए उन्होंने मना कर दिया था उन्हेंने कहा था कि ये रोल उनके लिए नहीं है आफ्टर दाट पुष्ट अलु अर्जुन की अपकमिंग मुवी पुष्टास बात बताएं तो दोस्तो शदा कपूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी जादा बहतरीन और एक्साइटिंग हो सकती है और इसी वज़े से फिल्म को काफी फिल्म और काफी बज मिल सकता है तो आपका इस टेक्नीक के बारे में पिलर भी रिलीज होने वाला है दोस्तों मैं आपको बता दू इस फिल्म में अलु अर्जुन की ओपोडित नाशनल फ्रस्ट कुष्मिका मान देना नजर आने वाली है कुष्पा में विलिन की तौर पर पहाद फजिल नजर आएंगे साथ ही इस फिल्म को डायरेक्ट करना ही इसको तुमार्ण दोस्तों कुष्पा आज इतने जादा ओलाइंगे इसलिये भी है क्योंकि इस फिल्म में दीर जोर पर अलु अर्जुन नजर आने वाले है और अलु अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ ऐसा है कि हर फिल्में लगातार चड़का में बनी रिखी है अगर कुष्पा स्क्सेस्पुल होती है तो उसका कुछ प्रेडिट अलु अर्जुन की नासिफ पॉपुलारिटी को भी जाएगा आज उने सीरियों में बात करेंगी कि आकर कैसे अलु अर्जुन साउट से सूपर स्टार बन गए और क्यों उन्हें साउट का स्टाइट यंग आइटिन कहा दाता है अलु अर्जुन ने जादकर काम साउट इंडस्ट्री में ही किया है अभी तक वो बॉल्वूर की पीसी फिल्म में अपना डेब्यूट पेड़ते हुए नहीं दिखे हैं उमीद करते हैं आने वाले बॉल्वूर की किसी फिर्में भी कार्ण करेंगे तो फिल्हाल मैं आपको बता दूँ उन्हें फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा था अज अप चाइल्ड आक्टर विजयता फिल्म के साथ उन्हें बच्पन से ही आक्टिंग और डान्सुन का रहा था और इसी वज़े से उन्हें कई आडविटाइजमेंट्स भी मिलने रहे इसके बाद अलू अर्जुन को उनकी टेहिल फिल्म में ली जिसमें इंडी के डार नभाया था और बोध ही गंगों की गंगोंत्री पिक्चर लोगों को काफी पसंद आई और इस फिल्म में अच्छा काता बिसमित भी किया ता लेकिन अलू अर्जुन के करियर में तक से बability अब आया जब उनकी फिल्म आर्या को रिवेस्ट किया गया आर्या को अलू अर्जुन कि करियर का चाब से सकस्वल पर यह को जाता है अब बात करते हैं कि आखिर अलू अर्जन को साउथ का स्टाइलिश सूपरस्टार क्यों कहा जाता है तो दोस्तो मैं आपको बता दो साउथ इंडस्के में जितने भी चेहरे हैं उसमें से अगर इसी के लुक्स को सबसे जादा अप्रिसीयेशन मिलता है तो वो है अलू अर्जन हास्तोर पर उनकी ड्रेसिक स्टाइल को लोग काफी पसंद करते हैं दोस्तो हम सभी जानते हैं आने वाले दिरों में अलू अर्जन की फिल्म पुष्पा रिलीज होने वाली है इस फिल्म के लिए उनके तमाम पैंस काफी एकसाइटेड है पुष्पा बेसिकली एक ग्यांग वार फिल्म होने वाली है इस फिल्म में हमें ये देखने को मिलेगा कि कैसे स्टांडर गुट की इल्लीगल दस्तरी की जाती है और कैसे अलू अर्जन फिल्म की शुरवाती दोर में एक खराब इंसान होते हैं लेकिन बात भी उनके जुन्दिकी में काफी बदलावा जाता है आप पुष्पा की भी कितने एक्साइटेड है हमें कमेंट इच्छे में जरूर बताइए अलू अर्जन की मोस्ट अवेटेड अपकमिंग मूवी पुष्पाराग जिसे सुकुमार ने जरेक्ट किया है चल ये थीटर्स में अपना कमाल दिखाने वाली है बावजूद इसकी ओडियंस अपनी एक्साइटमेंट कंट्रोल नहीं कर पा रही है इस मूवी से रिलेटेड बार बार कोई न कोई अफवा हर बार मार्कित में नजर आ दी है जिस वज़े से फैंस के एक नई फैंस फियोरी बननी शुरू हो जाती है इस मूवी के लिए जहां टॉली वूड के हाइस पेड एक्टर्स में से एक अलू अर्जिन को कास्ट किया गया है तो वहीं इस मूवी के बाकी की कास और क्रू भी फिल्म इंडस्ट्री के टॉप मैंबर से जुरी हुए है फिल्म प्रोड्यूसर ने अपने लेटेस्ट इंड्यूव्यू में ये बात कन्फर्म करी है कि फिल्म को दो हिस्सों में रिलीस करा जाएगा ऐसा करने के एक बड़ी वज़े ये है कि फिल्म की स्चोरी में बहुत बड़ा टाइम स्पैन दिखाया जाएगा और इस पैन को एक मूवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुम्किन नहीं है इसलिए हीरो और डारेक्टर ने साथ मिल्कुर ये डिसाइर किया है कि फुष्पा को दो पार्ट में रिलीस किया जाएगा क्या आपको भी ये कुछ सुना सुना सा नहीं लग रहा है ना ऐसा नहीं लगता कि पहले भी एक मूवी में ऐसा हो चुका है जी हाँ बिलकुल सही सोचा आपने मेगा ब्लोगबस्टर बाहु बली मूवी में भी यही हुआ था फर्स पार्ट में मी बहुत बड़ा स्पैंक होने की वज़े से फिल्म को दो पार्ट में रिलीस किया गया फिल्म के आखिर में फिल्म की बैक स्टोरी लाना और पूरी मोवी को रिवर्स में ले जाना ऐसा कॉंसेट पहली बार ही किसी मोवी के जरिये दिखाया गया है कहा जाता है कि गाना है तो मोवी सुपर ही और जहां इस गाने की पूरी प्रेडक्शन, टॉप मूजिक, डिरेक्टर, फ्रेड्यूसर और ओस्कर बीनिंग स्टार के पास हो ऐसे में देखना दिल्चेस्ट होगा कि आखिर कितनी बड़ी सक्सिस इस मोवी को मिल पाती है लेकिन जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि ये मोवी एक पैन इंडिया मोवी होने वाली है तो सोचने की बात है कि जहां साउट सॉंग में इतने बड़े स्टार को हायर किया जा रहा है ऐसे में क्या इस song का Hindi में भी कोई dub version या new Hindi song भी launch किया जाएगा अगर ऐसा होता है तो इसे movie का Hindi audience के साथ काफी गहरा connection बन जाएगा अब ऐसा करने की एक वज़े ये हो सकती है कि Alloo Arjun वैसे ही अपने handsome और dashing look के लिए काफी popular है पर उनके handsome hot looks और personality एक काम बात हो गई है अब कमीं मुवी के लिए काफी जाबा excited है और पूरी टीम में बहुत जादा जोच है फिर्म का ट्वेलर 70 मिलियन द्यूस क्रोज कर चुका है जिसे फिर्म की पूरी टीम काफी जादा हुच है सिर्क के रिलीस पहले ही इसनी बड़ी काम्याभी मिलना साओ इंडक्ष्ट्री के लिए एक आम बात होती ही जा रही जियार होता है मुवी के ट्वेलर में कोई डाइड़ाब नहीं है सिर्फ अलू अर्जुन के action scenes, look और fighting sequences में काफी तहरका मचा दिया है इसनी कोई मेरे रही फॉरेस के शूट किया गया है जहां हाइप पुलिस कोष्ट और कम्प्लीट सेक्योर्टी ने इस प्रती पर काम किया गया था क्या आप जानते हैं कि इंटर्नाशनल प्रियू और साओ के action scenes काफी रदाते हैं और साथ शायर से इंटर्नाशनल ओडियंस को भी लुखाने के लिए तुष्पाराज की कामरा हैंनलिंग के लिए तूस किया गया है पॉलिश क्यामान मीरस्लाव फुबर प्रेजेंक को जिराद होसके मीरस्लाव वो इंडिया में T.C. Shriram of Poland का जाता है इसी श्रीराम इंडिया के लिए वोड़ किनमाटो प्रेजेंक के एक हैं जो कि वह सी तहले को फिल हंदक्षी इसमें काम करते हैं मीरस्लाव इसके तहले क्या ही दम भूधी जसको पिक्रम कुमार ने डिड़ेक किया उसके लिए अग्यावक वरसन काम कर चिके हैं उस फिल्म में मीरस्लाव के काम से इंड्रेस्टो कर लिए सुकुमार ने अपनी अपकमिन फिल्म पुषवाराज के लिए निम्प फायर गिया मीरस्लाव भी फिल्म में हिस्सा बनने का यह मौका पाकर खुश नजर आ रही हैं और पैंस भी ये खबर सुनने के पाथ काफी जादा खुश पर लेकिन ये खुशी के पल्स जादा समय तक नहीं घर पाई दी जी हां सूतरों के मुताबिक खबरों के अनुसार पुरुनों पैंडमिक की वज़ते वो वापिस जा रही हैं और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रही हैं बता दे कि Alu Urchin Mirozlau के साथ काम करने के लिए काफी रहा एक्साइट है और यह एक्साइटर मेरोस लॉँट में भी दिख रही हैं ट्रेलर लॉंच के दौरान, Miroslaw ने फिल्म की काफी तादीशी सीगी थी और फिल्म के हर इविंट का चाहे वो फिल्म शुरू करने से पहले हो या पिर कई पूजा सरे मरी हो या फिल्म का सेलेब्लेशन कियो ना हो उसका हिस्ता जरूर बते भी Miroslaw ने फिल्म से अटाच हो चुकी लेकिन अब उन्हें जाना पढ़ रहा है इंटरनाशनल ट्रावल में सेस्टी बनी रहने के लिए इससे लिए सभी रेस्रिक्शन और गाइलेशन को फॉलो करते हुए उनको एक फिल्व ट्रावल जोन में रखा हुआ है यह एक्वेक्स फिल्म पर गहरा अच्छर डाल सकती है कि फिल्म के टीजर से भी फिल्म का गहराई और प्रिल्ड का पाफी परख चलता है अब क्या नियु प्रामरामन इस लेवल को मैच कर पाएगा तेल्व तेल्व जोन में आज फर्वल्म को अप्रोच करने के चलता है जिसे फिल्म की विट्रेण क्वालिटी और तामें इंग्श कूपर तामें आतनी है अब इसका फिरोपियों पोल्ष इसने माटक रावन अपना कहाँ दिखाच पिल्म्स में जिहां पूस्तर इससे पहले ये खुशिश कुष्पा राज के लिए थी कुई धील लेके सब्सक्राइब नहीं हो पाई अब क्या नया का आपका बॉलीग्राफ स्टूडियोज में अल्डू अर्चन की अपकर इस फिल्म खुश्पा ने अपनी नाउच्पन के बात से भी मीडिया में संसमी मचा रखी है कभी पिल्म की हिरोई तो कभी फिल्म का विल्म का गाना पिर आए दिन किसी ना किसी कारण से हेड्लाइन से रहती ही है इन सारी अपेज की इंफोमेशन को हम आपको अपनी पिछली वीडियो में देखी चुके हैं लेकिन आज हम वो बेसिक इंफोमेशन शेयर करेंगे जिसना जवाब तो सब चानना चाते हैं लेकिन पता किसी को नहीं है ऐसी कौन सी सीप्रेट खबर जान दे करें हमारी वीडियो को एंग तक देखें और अगर आपको हमारा वीडियो पंस लाए उस लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले जबसे को इनाउंसर हुए एक सवाल में सब के मन में घर करें आपे फिल्म का नाम कुष्पा ही क्यों नहीं कुछ और क्यों नहीं क्या इसके पीछे कोई स्रीक्रेट वजह है इस बारे में कल क्योरी देखें कुछ की अपॉड़ी कुष्पा फिल्स में अरजुन की मुझा का नाम कुष्पा हो सकते हैं जित्से हो बशत प्यार करते होंग और उन्हों में अपना नाम के रखने पे, चुच का कहना है क्या पता। लीडिंग लीडी रश्मेका का नाम सेखुलेशन की हट तो तक तक होगी जब उनने यह कहा कि क्या पता डिरिक्टर सुपरमार राजश्किर्टा के बड़े पैन इसलिए यह नाम रच दिया गया, you know, कुश्पा, I agree, dear. पर हमने यह गुस्की सुलजार ही ली, actually इस नाम के पीछे बड़ा ही सिंपल का कारण है, जितना डीप में जाकर साइंस में सोचा, उतनी मेहनत मेकर से नहीं की, फिल्म में अल्लू अर्चिन की करेक्टर कर नाम कुश्पक नारायन रखा गया, जिने सब प्यार से कुश्पा उलाते हैं, और इसी वज़ा से फिल्म के लिए इस टाइटिल को चुना गया, आफ्टर और पूरी कहानी इस सिर्दार के एक गिर्स नुमी दी, बताते ही कि इसके पहले फिल्म का नाम सेशा चल्लम रखा जाने बाला था, क्योंकि ये पूरी कहानी सेशा चल्लम में प्रॉ शायद इसी चीज को वाइट करने के लिए क्योंकि मार ने सेशा चल्लम को फुष्पा कर दिया, इसके फिल्म का टाइटल काफी कैसी भी हो गया, और और इंक्लूसरी और कुरियोस्पी लगाने बाला हो गया, एर ये तो हमारी प्रज़न फांस के लिए बेहत थास, हलो नम मुवी पुष्पराज के बारे में, दोस्तों पुष्पराज के टीजर जब से रिलीज किया गया है, और अपने बोधे पर टीजर के सक्सेस्फुल लांच पे जब से अलु अर्ज़न ने अपने नौत इन फांस और अधर स्टेट फांस के लिए इंगलिश में स्पीश दे हुआ है, इसे पहले सुकमार और अलु ने साथ में दो ब्लॉग बिस्टर मुवीज करी थी, जो की की आर्या और अर्या का सेकंड सीक्वल, आर्या ट्यू और ये बास सभी जानते हैं कि स्टाइलिश आक्टर अलु अर्ज़न को आर्या मुवी ने रात औरात सूपर बना दिया था, दोस्तों पुषपराज को लेकर हर दीन एक मार्गेट में नई अवा सुनने को मिलती है, मुवी की स्टोरी लाइन एक रियल लाइफ इंस्टेंट पर बेस्ट है, रीसिंट्री आ रही खबरों के अनुसार, अलु अर्ज़न इस मुवी में डबल डॉल करते डबल डॉल होने की बात कही थी, दोस्तों इस बात पर अभी तक डिरेक्टर सुकमार ने कोई भी क्लारिफिकेशन नहीं दिया है कि आखिर ये बात सच है या जूट, अगर इस बात को सही माने तो हो सकता है कि फिल्म में विलन और आक्टर दोनों का रोल अलु अर्ज़न स बिजनसमैन होगा, अब दोस्तों हो सकता है कि उस बिजनसमैन की सच्चाई पता लगने के लिए लॉरी ड्राइवर अलु अर्ज़न को बिजनसमैन बना कर माबेज दिया चाया, जहां से उनके दंदे को अपरेट किया जाता हो, और अब दोस्तों रियूमर्स में कितनी सच क्यों है, तो इसका जवाब आप जल्द ही खुच समझ जाएंगे, दोस्तों एक इंटर्व्यू के दरान अलु अर्ज़न ने बताया कि फैंस के साथ मूवी इंडास्टी के आक्टर्स का कनेक्शन बहुत जादा स्रॉंग रहता है, और ट्रीट इच अधर लाइक फामिली, कि दोनों ही एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड होते हैं और फिल्म स्टार फैंस के बिना कुछ नहीं है, इसलिए साथ में देगा जा सकता है कि अलुवर जिनकी फान फॉलिंग काफी ज़्यादा बड़ी है, अपने क्लोस फ्रेंड और साथ ही साथ उनके फैंके फिनरल में खुद उनके घर गए थे, बॉलिवद स्टार से आक्टस के मुकाबले पने फैंस के साथ ज्यादा कनेक्टेड रहते हैं और यही वज़ा है कि नौर्थ इंडिया में भी साथ आक्टस के इस नेचर की वज़ा से उनकी बाली थी, लेकिन COVID-19 के चलते अभी अपनी ते तारि में रिलीज नहीं हो पाईगी, फिल्म का इंतिजार करने फैंस को अभी तीन-चार महिने और इंतिजार करना है क्योंकि 99% यह फिल्म 17 दिसेंबर 2021 को ज़रूर रिलीज होगी, इस फिल्म की कहानी को लेकर भी काफी सारे रूमर्स पैल रहे थे, सब अपने अपने तरीके से कहानी अजियों करने लगे थे, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू, शिरुवात में अलो अर्जुन एक बिजनसमैन के रोल में नजर आएंगे इसके अलावा आपको बता है कि अलो अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्हों ने सोचा है कि वह जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो यह बहुत जादा सूपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी और इन्हें खब अर्जुन ने पूरे जान चोग दी है एक पी आ टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी यह बॉलिवुट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलु अर्जुन साथ बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मी का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर लिया गया है सूरिया जो की अलु अर्जु के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके हैं तो वो विलन का किरदार करने वाले है साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले है जो कि अलु के साथ पहले भी काम कर चुके है तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एक साथ से लगाया जाए और सैंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अर्जुन उनके तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें कि अलु अर्जुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बॉंटम पैंड्स दिख रहे हैं साती उन और जितनी भी फोटो तब से उनके सामने आ रहे हैं उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिब अलु अर्जुन नजर आ रहे हैं और फिल्म में इसी तरह का धमाल मचाते वे नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का ये जरूर बताईए और ये नौर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिया से नीचे कॉमें सेक्शन में अपनी राय जरूर लिख इसी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किनता करना है जिनकर मारने के लिए ये पुई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एई सर मैं असा ही हूं भूख लगती है तो पेट पर खाता नीन दाती है तो जी भर सूता और गु पुष्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुष्पा की ओरडवाइट क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुष्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख़े हैं बॉलिगरा स्टूडियोज मैं हूसोनी कज़ाल बात करेंगे स जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुष्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोग शेयर किये गये हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक हो गई थी इस फिल्म को सुकुमार डारेक्ट कर रहे हैं लेक कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते हैं इसके लावा आपको बदादे पुष्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रि तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भाशाओं से जो बाकी भाशाओं में रिलीज हो रही है उससे 60 करोड यह उक्युपाई कर ही लेगी इतना कलेक्शन यह कर ही लेगी खाली हम हिंदी क करें तो हिंदी में यह टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो 200 तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम टोटल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो पांसो करोड की कलेक्शन आराम से पुष्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सता है क्योंकि अलु अर्जुन के जो फिल्में है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड युट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डब जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फैंफॉलिंग काफी तग्री है इसके लावा उनके अपोजट इसमें रश्मी का मनाना दजर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री लेडी बहुत जादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तों इतना तो ये तैह है कि ये फिल्म धमाल ही मचा पाएगी और सेंडल वूड जो लकडी होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाया जाएगा विजय सेतु पती इसमें होने बाले है एक और विलन का ला से चौकाने वाली है रश्मिका दर्शकों को क्या इस नए के दा से बदल चाहिए अभिनीत्री की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलो अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिकराद स्टूडियोज में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुश्पा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को एन तक जरूर देखें अपनी खुपसूर्ती और क्यूटनेस की वज देखा हो रश्मिका जल्द ही अलु अरजुन की हिरोईं बनने जा रही है और दोनों की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर शक है पुश्पा जो फिल्म में अलु अरजुन की किरदार का नाम भी रहेगा और ये फिल्म आंधर प्रदेश की जंगलुक से लाल च रश्मिका चाहे इस फील्द में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नीतरी 24 साल के सभी नीतरी ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबो के साथ सरीलेरू निक्यवेरू और भीशमा जैसी ब्लॉग बस् फिल्म में वे गाओं की एक गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नॉन ग्लामरिस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंदरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाशा में बोलते हु और क्या आप जानते हैं शौइद कपूर की अगामी फिल्म जौसी में मुरुनाल ठाकों से पहले रश्मिका कुफल में मुरुनाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी नि अभासलीला रामलीला बाजिराव मस्तानी और पदमावत ने दिपका के कारियर को ऐसी किक भी जो शायद सलमान अपनी फिल्म किक में न ढूंड रहे थे वहीं अब संजेलीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोई धून रहे हैं और यह खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीशक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलु आर्जुन फिल्म पुश्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपरिक फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुश् आरी है जिसने चारों को जोड़कर एन फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तेल्गो हिट गाने दिए वहीं आपको उपनीहिए का आईध है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद इन पहली है सूकुमार के राम-चरण क की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात ये है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में लॉंच किया जगया था अलू अरजु स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भंसाली की हिरोई कहीं फिल्म पुश्पा कीजिए फ्टू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिग्राफ स्टूडियो को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्नल अलो अरजन स्टार पुश्पा फिल्म की स्टूरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इन फिल्म के साथ तेजी से पॉपलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेंड करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टूरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्धर बजट हो इस एफर्ट का रेजल्टेन है कमाल का सिनमा जिसके काफी चाहने वाले है तो हम सेफली ये कह सकते है कि कॉंटेन के मामले में अब बस बॉलियूट ही नहीं बल्कि साथ में ही कई डीजियनल सिनेमा भी रेस में आ चुके है और कई केसेस में तो बॉल्यूट से बड़िया कॉंटेंट परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउट सिनमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउट स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधर उधर ज्यादा ना भटक के सीध्याद हैं मुद्दे पर स्टाली स्टार अलु अर्जुन की और कनाडा क्रॉश रश्मी का मंदाना की फिल्म पुषपा रिलीज होने जा रही है ऑगस्ट में और इस एक्सपेक्टेड इस त्रेलगो फिल्म की एंटिसिपेशन आसमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो ये होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलु अर्जुन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लॉरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपिसद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओडियंस हो वहाँ क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आई ये डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैनलूट की तसकारी करने वाला लोडी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहाँ वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फिर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अरजुन और रश्मिका के केरेक्टर की तो पहले से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फ्लिक्ट होगा अरजुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाते हुए फारेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लिशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फोरस्ट में इसलिए अलु अरजुन खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चला अपने फोरस्ट प्रोजेक्ट पर काम करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यही नहीं बल्कि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे हैं अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपके एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनमदिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत जादा एक्साइटेड हो गए अपने सूपरस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलू अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलू के जनमदिन के मौके पर अलग-अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया था जिसमें की अलू अर्जुन बहुत जादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत जादा पसंद भी उन्हें किया गया था और लुक के पीछे मेकप आर्टिस्ट और लुक डिजाइनर प्रतीशीर सिंग का हाथ था जो कि बहुत सारी फिल्मों के ल लुक देने के लिए प्रतिशील बहुत ज्यादा मेहनत करी है और यह लोग सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वह सीधे रिलीज डेट के लिए है तो क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही उनकी फिल्म प्रिलीज होने वाली है जिया दोस्तों उन्होंने यह जो पोस्टर है वो शेयर किया है और पीछे से आप देख सकते है और लोगों के हाथ में भी कुलाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे है काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुन ने से कैप्शन दिया है हाश्टेग पुष्पा लोडिंग इन थियेटर स्रॉम 13 ऑफ ऑगस्ट 2021 एक्साइटेड तो मीट यू आलो अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत जादा एक्साइटेड हैं वो फिर से व करावा आपको विजय सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाका नजर आएंगे और एक्ट्रोस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक बार फिर से जादू बिखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता है वही हर्मन उत् यह फिल्म लाल चंदन यानि कि सैंडल वूर्ड जो लकडी होती है उसकी तसकरी पर आधारित है फिल्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द घूमती वही नजर आएगी यह दक्षरी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहाडी शेत्र का हिस पुष्पा का नीचे कमें सेक्षिन में जरू बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को यह फिल्म रिलीज होने बाली है तो आप कितने एक्साइटेड एए फिल्म के लिए जल्दी से लिग डालिये नीचे कमें सेक्षिन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवु लैंग्विज एक्षिन फ्रिलर फिल्म है जुसे डारेक्टर अलेखा सुकुमार ने हैं सुकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर प्रोड्यूसर एं स्क्रीम राइटर है जो कि प्रीडॉमिनेटली तेगु सिनिमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की इन्वर जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती बाबू प्रकाश राज धनंजे सुनील गिरीश उठमन और वेनिला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को प्रिडियूस मेथरी मुवी मेकर्स इन एस्सोसि फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनौंस किया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रिएटिव डिफरेंस इसकी वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का एडिया ड्रॉप कर दिया और उनका नेक्स प्रजेक्ट सरी लेरू नेके वारू फिल्म को साइन किया था जिसे डैरेक्ट अनिल रवी पूरिस ने किया था बाद में अलु अर्जुन ने प्रोजेक्ट साइन किया सुकुमार क को बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लॉच्च किया गया था औक्टूबर 2019 में डिसेमबर 2019 में डारेक्ट सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था के एठी रापिडली फॉल्स पर फिल्म पुष्पा का फर्स स्केडूल केरिला में ही शूट किया था को कोविड-19 पैंडमिक की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतु पती बहुत चचा में थे एंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदाना को एपरिल 2019 में आज लीड अक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकास राज को की रोल करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया ह उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कनड़ा के फेमस आक्टर धननजी को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुष्पाग को की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी दब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किय बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्क्राइस वीडियोस को सब्स्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लॉटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉबलम है सर मारता ज्यादा हूं किंता कम हूं गिंकर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एई सवर मैं ऐसा ही हूं धूख लगती है तो पेट पर खाता हूं नीन दाती है तो जी भर सूता हूं और हूं और कुछ पर खाता हूं क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं नाम है श्टिया अरोरा आप सबी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिग्राश वीडियोज में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इलियन फिल्म इंडास्ट्री के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने ओरिजिनल भाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में एसेस राजा मॉली की फिल्म बाहु बली दे बिगनिक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गए इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रिडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रिडक्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स्टार्व प्रभास की पुपलानिटी की वज़ा से उनकी फिल्म साहु को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्म में राधे शाम और आधी पुरुष और साथ में नाग एश्विन की फिल्म और सिधात अनन्द की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म KGF Chapter 2 को भी एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्ट्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकोन, तापसी पनू जैसी कोश अभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथी साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये क्रश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बड़े बड़े हीरोस के साथ काम करके अपने करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेलगू, तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्मे और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हाँ कह दिया था इसमें उनके उपसिट होंगे सिधात मलहुतरा मगर हाल ही में सिधात मलहुतरा का करियर इतना स्मूद नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे है मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिक अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के आपोसित फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अर्जुन की एक फिल्म आई अलू अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलू अर्जुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्चित आक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम की धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुनिया में यानि की पूरे देश में चर्चित कर दिया है अब अलू अर्जुन अपनी अग्ली फिल्म पुष्पा को लेकर बिजी है जो पैन इंडिया रिलीज होनी वाली है इस फिल्म को मेकर ठेंबी तामिल का लूप कर नर्ड और मल्यालम लैंग्विज में रिलीज कर रहे है अब अलू अर्जुन के जुड़ी एक और जिल्चस खबर सामने आ रही है जिसे सिल्कर उनके फ्रेंस का क्रेश साथवे आत्मान पर पहुँच जाने वाल है अलू अर्जुन ने हाली में केजी अफ डारेक्टर प्रशान मील के मुलकात की है वो हैदराबाद में आज प्रशान मील के डफ्टर के बाहर स्पॉट किये गए यहां उन्हें देखने के लिए लंबी लाइन लगी थी अलू अर्जुन ने वहां से निकलने के बाद हजारों फैंस को हाथ हिला कर अभी वादन किया अलू अर्जुन ने फैंस को इस तरह से उन पर प्यार बर्टानी के लिए धन्यवाद भी कहा जिसके बाद वो आफिस के अंदर चले गए इसके बाद चे खबरों का बाजार डर्म है कि अलू अर्जुन और प्रशान मिल की ये मुलेका आप किसी आने वाले प्रोजेक्ट पर बात करने को लेकर है इस खबर पे अलू अर्जुन के फैंस में भारी प्रेस है वल आपको बताते की प्रशान मिल की केजियस टूग बनकर तयार है और जल्दी क्येटर में पहुचने वाली है इसके बाद वो प्रभास की आने वाली फिल्म सेलार को पूरा करने की कोशिशित में प्योटे होंगे फिल्म हिंगिनों स्टेज पर है क्या इसके बाद प्रशान मिल अलू अजिर्शन अग्री फिल्म की तैयारी करेंगे इस जवाल का जवाब उमीद है की जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में नीचे कमेंग बॉक्स में अपनी राइशित में क्या बॉलिवोड में भी एक सूपस्चा बनना चाहते हैं अलू अर्जुन और क्या बॉलिवोड में अपने कदम जमाने का इरादा है इनका तो आईए जानते हैं अप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुश्पागे तो दोस्तों मेरा आप सभी से एक सवाल है क्या आप सभी ने कभी साउथ इंडियन फिल्म में देखी हैं वैसे अगर इस सवाल मुझसे पूझा जाए तो मेरा जवाब होता है और मुझे पता है आप सभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं आधे साउथ इंडियन होंगे और आधे होंगे नौर्थ इंडियन तो आप लोगों ने मैं नौर्थ इंडियन वादर से सवाल कर रही हूँ आप लोगों ने भी साउध इंगिन फिल्मे तो जरूर देखी होंगी ना आप सभी को वो भाषा समझाती ना आप सभी को समझाता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं पर आप इन फिल्मों को देखना बड़ा एंजॉय करते हैं और वैसे हम कई सारे टीवी चैनल्स पर ये भी देखते हैं कि साउध फिल्मों को हिंदी डब करकर बिखाया जाता है तो दोस्तों अलू अर्जुन, सुधीर बाबू, महेश बाबू, रजनीकान तो हम सभी ने सुने ही हैं और इन में से कई आक्टरस को तो हमने बॉलिवूर्ट में काम करते हुए भी देखा है जहां हमने रजनीकान को मिताब बच्चन के साथ देखा है वहीं एक तरफ शारुकान के साथ भी देखा है और साथ-साथ एश्वर्य अराय के साथ उनकी फिल्म रोबोर्ट में तो देखा ही देखा है उस फिल्म को भला किसने मिस किया होगा लेकिन जिस तरीके से इन आक्टरस को साउथ में पूजा जाता है जिस तरीके से इन आक्टरस को साथ में प्यार किया जाता है उन्हें वो रिकाग्नीशन उस लेवल का रिकाग्नीशन बॉलिवुड में नहीं मिल पाता है दोस्तो आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो ये है कि रजनी कान को पूरे साउथ में इस तरीके से पुदा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म रिलीज होती है तो वहाँ पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिक्लेयर कर दी जाती है जी हाँ और साउथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस ज़रा बड़ा है यहाँ पर बॉलिवुड में भी इंडियन फिल्मों को बहुत ज़्यादा देखा जाता है तो जब साउथ के मेकर्स ने ये देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं तो इसी बात को ध्यान में रखकर बाहुबली फ्रेंचाइज और KGF फ्रेंचाइज ने फिल्मों को डब करकर सिनेमा में रिलीस किया है और यहाँ तक कि साउथ जैसी फिल्मों में हिंडि आक्टर्स को भी लिया गया है साउथ के मशूर आक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को नोटिस करके आ रहे थे वैसे तो उनकी ओडियंस, तमिल ओडियंस, सननड ओडियंस यही सब लेकिन अब वो अपने इस टागेट को बदरना चाहते है हागी में एक इंटर्व्यू में अलू अर्जुन ने बॉलिवूड की तारीफ की उन्होंने कहा कि उन्हें बॉलिवूड एस्पिरेशनल लगता है और यहां तक कि उरी जैसी फिल्म की तारीफ लिखी उन्होंने कहा कि अगर उनको कभी कुरी जैसी फिल्म ओफर की जाए तो वो इस फिल्म को जरूर करना चाहिए यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि तमिल फिल्म अरजुन ड्रेड़ी ऐसी फिल्मों में वो काम नहीं करना चाहते इसलिए वो अब कुश्पा को पैन इंडिया रिलीस दिलाने वाले जिसकी वज़ा से वो फिल्म बॉलिवुड में रिलीस कर भी जाएगी तो अब ये देखना बाकी होगा कि कितनी तेजी से अलू एंट्री मारते हैं बॉलिवुड के मारकेट में और आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए हमारे चानल बॉलिवॡ स्टूडियो को सब्स्क्राइब करना ना भूलें और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदाएगा क्या अलू अरजन की फिल्म पुष्पा में होने वाली है उर्वशी रौतेला क्या होने वाली है पुष्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीज होगी है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलीक्रास स्टूडियो मैं सोनी का जया है पुष्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई है पुष्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहाँ उर्व सेट से भी बहुत सारी तस्वीरे लीक हुई थी और जब लीक हुई थी तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाहते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्होंने टाइट सिक्यॉरिटी कर ली है कि सेट से कोई भी तस्वीर बाहर ना जाए वो बहुत बड़ा सर्प्राइज देने वाले हैं इस फिल्म के जरीए आपको बताते इस फिल्म में अलु अर्जुन का जो लोक है वो काफ़ी कमाल का है अलु अर्जुन के इसमें करली है नजर आ रहे हैं और चेक शॉट नजर आ रही है नाइंटीज का दौर दिख रहा है इस फिल्म में वो जंगल का पूरा शूट है और साथी आपको बता दे इसमें सेंगल वो जो लकडी होती है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाई देंग रश्मे का मंदाना अलु अर्जुन के अपॉजट इस फिल्म में नजर आएंगी वहीं आपको बता दे अलु अर्जुन की पुष्पा एक पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार बड़े पर पर हमें अपने स्टाइलिश स्टार अलु अर्जुन नजर आएं अलु अर्जुन की उस पर 6 करोड का बड़ा खर्चा किया गया है बहुत ही धमाकेदार इसको बनाया जाएगा इसमें आक्शन सीन्स भी कमाल के होने वाले हैं दोस्तों यानि कि फुली एंटर्टेइन्मेंट फिल्म होने वाली है क्योंकि एक्शन तो है ही साथ ही आपको उर्वशी रौतेला का धमाकेदार डांस भी इस विल्म में देखने को मिलेगा तो दोस्तों कितना इंतजार है आपको अलु अर्जुन की फिल्म पुश्पा का नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा फिलहार उसकी शूटिंग चल रही है और अगले साल तक इस किये जाने का प्लान है तो लिखे नीचे कॉमें सेक्शन में कितना इंतजार है पुश्पा का अलु आपो कैसे लगते हैं और इसी तरह के दूसरे बॉलिवड टॉलिवड हॉलिवड रिव्यूस के लिए अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल कौन है फिल्म पुश्पा के विलिवन और क्यों हुए है वो इतने मशूर वहीं कैसी है पुश्पा के हिरोईन रश्मी का मंदिना की आने वाले फिल्में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राद स्टूडियोज मे आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुश्पा से जोड़े कुछ नई अपडेट तो इस वीडियो को एन तक जरूर देखें अगर हम आपसे पूछें कि आपकी पसंदिदा हिरोईन कौन है या फिर कौन सी आक्रस है जो आपकी करेंट क्रश है तो किस आक्रस का नाम लेंगे कि आप कहीं यह नाम साउथ की ब्यूटिफॉल और क्यूड आक्रस रश्मिका मंदना का तो नहीं कंडर सिनेमा की खूबसूरत लोग प्रिया आक्रस रश्मिका मंदना के फांस को उस वक्स सबसे बड़ा सर्प्राइज मिला जब सर्च इंजिन गूगल ने आक्रस को नाश नाशनल क्रश शर्ट करने पर रश्मिका का नाम परिणामों में मिलता है और इसके बाद ट्विटर पर भी रश्मिका नाशनल क्रश हाश्टाग के साथ ट्रेंड करने लगी हैं और उसके बाद ही रश्मिका ने इसका स्क्रीन शॉट अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर छच्मिका तर रज्ड़ समय कि द्षों करेंफर्य वेलर के लोग पिरिया है रश्मिका ने कंडर तमिल और देलकू फिल्मों में काम किया है और रश्मिका ने किरिक पाटि हम से कंडर सिनिमा में किया था। इस फिल्म में रश्मिका की अदाकारी खूब पारीफ की गई थी और फिल्म उस साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई थी जिसमें से एक साल बाद ही 2017 में आक्रिस ने फिल्म के हीरो रक्षित शेटी के साथ सगाई रचाली थी लेकिन कुछी महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की यह भिनीतरी साउथ की टॉप आक्रिसेज में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नामचीन आक्टर्स के साथ रच्मिका की जोडी बनाए गई जिसमें एक नाम फिल्म पुष्पा का सामने आया और पुष्पा में रच्मिका साउथ के मशूर अभिनीता अलु अर्जुन के साथ दिखाई देंगी फिल्म के स्टोरी लाइन बेहर इंट्रिस्टिंग है और आंधरपदेश की पहाड़ियों में बुनी जा रही है इस एजगाप को बनाए हुए रच्मिका जल्दी जियोतिका के पती यानि सुपर स्टार सिंगहम सूरिय के साथ काम करने जा रही है टॉलिवड अभिनेता सूरिय जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौरवाई पोट्रो के सफलता के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर रहे है और उनकी 40 फी फिल्म होगी ट्विटर पर पहले ही गोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ एक फिल्म कर रहे हैं और फिल्म में सूरिय के अपोजिट रश्मी का मंदना होंगी वहीं सूर्य महेश बाबू और अलो अरजुन तीनों ही शादिशुदा आक्टर्स हैं अलो अरजुन इस लिस्ट के सबसे जवान शादिशुदा हीरो हैं और एक पिता भी है जिनोंने हाल ही में अपनी बेटी अलो अरहा का जनम दिन पुश्पा के सेट पर मनाया बता दे इस वक्त पुश्प की शूटिंग अंधरप्रदेश में हो रही है और वहीं अपनी पुपिलारिटी के चलते रश्मिका अपने से 13 साल बड़े आक्टर के साथ स्क्रीन शेयर करने जा रही है लेकिन सारी लेरू निक्की वारू नेमें अपने से 20 साल बड़े आक् बत्रोस आईश्वरियाराय पर अपने से छोटी उम्र के हीरो के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे इक्यों कैसे समय बडल गया वहीं क्या समय सही में बडल गया या केवल समय में अक्तिस पी समय बदला है साहत ही क्या वजह है कि फिल्म पुश्पा में विलिन विजय सेतु पती साउथ के राजकुमार राओ या आयुशमान खुराना कहे जाते हैं जिसके फल्स वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं एक आक्टर के साथ विजय प्रडियूसर लिरिकिस्ट और डायलोग राइटर भी हैं और विजय तमिल फिल्मो जैसे विजय सेटुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अवाद्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अवाद्स का सिलसला बरकरार रखेंगे और जल्द ही वो औरेतु हसन के साथ फिल्म लाबम में भ दिखाई देने वाले हैं तो क्या एक मुख्य खलनाया का अबॉड जीतने के बाद पुश्पा में विलन का करदार निभाना आसान होगा विजय सेतुपति के लिए क्या होगा वहीं क्या विजय की पॉपिलारिटी टक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमाया चानल बॉलिगराद स्टूडियोज को इस वीडियो के स्क्रिप्ट सिम्रन रावत ने लिखी है मारता ज्यादा हों किंता कम गिंकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है दोस्तों क्यों फिल्म पुश्पा की मजबूत करी और आक्टर विजे सेतु पती हो रहे है ट्पिटर पर बदनाम आंतर प्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुश्पा की शूटिंग शूरू और क्या इस बार अलू अरजन सहित फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तो अपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या अपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है जो यहां दोस्तो इस बार लगता है स्टाइल स्टार अलू अरजन अपनी दिवाली जंगलों में रश्म का मंदाना के साथ मनाने वाले हैं लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बन्नी का अफ़तार जया दोस्तों अलो अर्जन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उन्हें पुश्पा के पहले 1st लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ सम पर कोविड-19 परिक्ष्ण देने के लिए कहा जा रहा है जिया दोस्तों अलो अर्जन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीज़ों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्म का मंदाना एकवन अधि विजे सेतुपति श्री लंका के स्पिनर मुथ्या मुरलि धरम की बाईयो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्स कर रिलीज हुआ है ये मोशन पोसर रिलीस होते ही तमिलोगों ने विजे सेतो पती पर हमला बोल दिया जीहां दोस्तों उनका कहना है कि लाखों तमिलोगे हत्यारे श्रीलंका देश के क्रकेट सितारी की बाइयोपिक में काम करना एक दम गलत है जही हां दोस्तों मुथ्या मुली धरन पर बन रही इस फिल्म का नाम 800 है ट्विटर पर अब तक लाखों लोग है अश्रक शेम और विजे से तुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं दोस्तों विजे से तुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं वहीं कि इस फिल्म की वज़े से विजे का फिल्म पुश्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा जो यहां दोस्तो जब फिल्म के सितारे विजे से तुपती मुश्किलों में पसे हुए हैं दूसरी तरफ फिल्म की हिरोईन रश्मिका भी इन इंकम टाक्स के चक्रों में पसी हैं साउथ की आक्ट्रिस रश्मिका मंदाना करे तमल तेलगो और कानट फिल्मों में काम कर चुकी है वही साउथ में अब वो एक जानी मानी आक्ट्रिस के तौर पर जानी जाती है दोस्तों रश्मिका को साउट की सबसे महेंगी हिरोईन भी कहा जाता है और वहीं रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने चापा मारा है अधिकारियों की जार्च परताल दौरान आक्ट्रिस के घर से 25 लाक रुपे बरामद हुए है जी यहां दोस्तों कैश के अलावा घर से प्रॉपटी के कागस भी बरामद हुए है बही रश्मिका के मादा पिता इंकम टैक्स के चापे पर कुछ भी बात करने से बच रहे है रश्मिका के बैंक की बी जान बीन की जा रही है और रश्मिका केवल 24 साल की है और इतनी से उम्र में उन्होंने डियर कॉमरेट जैसी सूपर एट फिल्मों के साथ महेश भाबू और अलु अर्जुन जैसे बड़े कलाकारों के साथ काम करने का मौका पाया दोस्तों भाई क्या आप जानते हैं साउट की स्चोल बुली सी दिखने वाली आक्ट्रिस के पीचे छुपी है एक दुखबरी दास्तान हजारों को अपनी क्यूट अदाओं से घायल कर चुकी है रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़ज़ से काफी मायूस थी लेकिन अपनी इस मायूसी को आक्ट्रिस ने अपने फिल्मी करियर से दबा दिया दोस्तों 2017 में रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिट शेटी से सगाई रचा दी थी लेकिन ताल मेला बन पाने की वज़ज़ से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया दोस्तों महीं क्या गुड़ चाहती है अपने फियूचर हस्बिन में रश्मिका बन दाना तो बता दे दोस्तों रश्मिका को कोई बड़ा अमीर आदमी नहीं बलकि एक अच्छा इंसान जीवन साथी के रूप में चाहिए इतनी महिंगाई में अच्छा इंसान मिल पाना थोड़ा मुश्किल है रश्मिका देखिए अगर अमीर आदमी से ही काम चल जाए तो अरजुन रेडी बाइक उठाए तयार होंगे महिं रश्मिका दो हजार इकिस की शुरवात ने अलू अर्जन के साथ पुष्पा में दिखाई देंगी साथ ही उनकी दूसरी फिल्मों में पोगरू और सुल्तान शामिल है तो दोस्तो क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटेबल दुला कौन से यंग बॉलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी वीडियो के ऐसी लगी हमें कमेंट करेंगे असलिन पुष्पा की कहानी पर लगा गया है दैन क्यों फिल्म को बंद करना पड़ सकता है डिरेक्टर सूकुमार को और क्या विशाखा पटनम पहले पहुंची पुष्पा की तीन क्या लेना देना है इस लोकेशन का फिल्म से अल्लो अर्जुन की आने वाली सिल्म पुष्पा पर एक साहितिक साजिश्रच्रे कारोप लगाया जा रहा जिसे मूल रूप से लेखक वेमपली गंगाधर ने लिखा था वेमपली ने दावा किया है कि फिल्म पुष्पा की कठानक उनकी तमिल कहानी कुली के सामने से है जो कुछ समय पहले प्रकासित हुई थी वहीं बता दें फिल्म पुष्पा एक तेलगू आक्शन फिल्म होगी जो क्या साउथ को दी प्रमुग भाशाओं के बीच आई दरार हाल ही में लेकक वेमपली गंगाधर ने एक पोस्ट डाली जिसमें दिखाया था कि कैसे फिल्म पुष्पा की कहानी के रूप से वही कहानी थी जो लंबे समय पहले प्रकासित हुई थी लेकक ने यह भी बताया कि वह विवाद को भड़काने की कोशिश नहीं है बलकी जनता को पूरे मामले के बारे में जागरू करने की एक छोटी सी कोशिश है उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्ट की जो साबित करती है कि फिल्म को कहानी उनकी कहानी के सम्मान है वेमपली गंगाधर आंदर प्रदेश के कडपप जुले के खलेकक है 2011 में उनकी लगू कहानी संगरा मोलाकला पुनमी के लिए उन्हें साहित्तक आदमी के युवा पुरुसकार में समानित क्या गया था गंगाधर के पुरुसकार विजुएता प्रस्तुत मोलाकला पुनमी तेरा लगू कथाओं का संगरा है यह किसानों के दर्शाओं से इर्द गिर्द बुनी गई है तेलगू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था उनकी किताब माय नापू वो मालू ने अमरीकी तेलगू असोसियेशन पुरुसकार जीता किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिल्म के निर्माताओं द्वारा अभी तब कोई आधिकारिक टिप्टी नहीं की गई है हाल ही में चुरंजीवी अभीनेती फिल्म आचारे को भी सहतिक चोरी के लिए दोशी ठहरा आगया है लेखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पटकता उनकी फिल्म के संबान थी वहीं पुषपा, सूकुमार दुवारा लिखित और निदेशिक नई तेलगू भाषा की आक्शन स्रिलर फिल्म है फिल्म में अलू अजुन और रश्मी का मंदाना मुख्य भूमिका में होंगे साथ ही प्रकाश राज और जगपटी बाबू सहायक भूमिकाओं में होंगे यह फिल्म दिवाली में रिलीज होने वाली थी लेकिन महामारी के कार इसकी रिलीज आगे खिसका दी गई निर्माताओं ने पहले ही इस फिल्म से अलू अजुन को फ़र्स लुक पोस्टर जारी किया था जिसने फिल्म प्रेमियो और अलू के प्रिशन्शकों के बीच अच्छी चर्चा पैदा की अब सूकुमार की फिल्म पुषपा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जिसमें अलू अजुन का शादार अवतार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है बनी इस फिल्म में पुषपराज की भूमी का निभाने वाले हैं जिसे मैत्री मूवी में एक अस द्वारा बैंक रोल किया जा रहा है फिल्म का स्केड्डिूल विशाखा पत्नम में एक विश्य रूप से निर्मित सेट पे होगा वर्तमान में पुषपा का सेट मेर्दु मिली में वन पर चल रहा है जिनके कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तेरमुला के पहाड़ी शेतर शेष चलंग वन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की जुआएगी स्टाइलिस स्टार अलु अजुन ने अपनी लॉरी जाइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरो रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चितृत करने के लिए पूरी तरह तयार है इस लॉकडाउन के दुरान रश्मिका ने एक ट्विटर से चितुर बोली सीखी फिल्म के निर्माताओं ने इस बात की पुष्ची भी की कि वह फिल्म में एक आक्शन सीक्वेंस के लिए के लिए 6 करोड रुपे की भारी भरपाई करने वाले हैं जिस बज़े से ये फिल्म एक काफी एहम सीक्वेंस रहेगी वहीं इस सीक्वेंस में कहीं अलू की चंदन से भरी लकडियों की लारी ना चूट जाए बना बैक्ग्राउं में 2007 के फिल्म एक चालिस की लास्ट लोकल का गाना क्या हुआ जो लारी छूटी चलना पड़ जाएगा मीडिया में एक्टरस रश्मी का मंदाना को एरपोर्ट में एंटर करते हुए काप्चर किया और हमारा लुमान है कि वेफिन पुश्पा के सेक की तरफ रवाना हो रही थी काले रंग की टी शट और फॉर्मल पैंड पहंडे डियर कॉमरे रभिनेट्री काले रंग की स्टाइल में स्वैट के साथ गुमती दिखाए थी उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट चश्वा लगाए वे दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी बता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका भही क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलु अर्जुन और रश्मिका के भी इज फिल्मी केमेस्टि जमेगी या नहीं हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ हे हमारे चानल बॉलिग्राट पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिल्चस ट्राक्स देखने के लिए से सब्सक्राइब करना न भूले आज के हमारी स्क्रिप्ट अलु अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके है कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर वाला मज़ा लेना होगा तो मज़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलु अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो ये बहुत जादा सूपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी ओडियन्स है बार-बार इन्हें खबरे देनी पड़ती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओडियन्स के लिए स्पेशल ही अलो अरजुन मेहनत कर रहे है क्योंकि दौर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लेकिन ये फर्स टाइम हो रहा है तो अलो अरजुन ने पूरे जान जोग दी है एक पी-ार टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और्गनाइज करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी ये बॉलिवट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलो अरजुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है कि कपिल शर्मा शोग में भी इस फिल्म का प्रमोशन हो सकता है तो सोचे अलो अरजुन अगर कपिल शर्मा शोग में पहुँच गए तो कितना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों ये बात वागए बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मे का मंदाना इसमे निजर आने वाली है विजए सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर लिया गया है सूर्या जो की अलू अरजुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके हैं तो वो विलन का किरदार करने वाले हैं साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले हैं जो कि अलू के साथ पहले भी काम कर चुके हैं तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एक किसाब से लगाया जाए और सैंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलू अरजुन उनकी तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें कि अलू अरजुन की जो अंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत कुछ खास है जैसे कि अलू अरजुन का लोग जो की कर्ली हैर उन्होंने केरी किये हैं और जितनी भी फोटो तब से उनकी सामने आ रही है उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत अलू अरजुन नजर आ रहे हैं और फिल्म में भी इसी तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलू अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का ये जरूर बताईए और ये कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिए आद से नीचे कॉमें सेक्शन में अपनी राइव जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही ब्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हूं किनता कम गिन कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सर मैं ऐसा ही हूं भूख लगती है तो पेट पर खाता हूं नीन दाती है तो जीवर सूता हूं और गुस्सा अलू अरजुन के अपकमिंग फिल्म पुष्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या और जिए पुष्पा की वर्ड़ वाइट कलेक्शन ड़ेंग क्या रहेगा और कितने बज़ट में बनाया जा रहा है पुश्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्रास स्टूडियोज मैं हूं सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलू अर्जुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज़्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोक शेयर किये गए हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक हो गई थी इस फिल्म को सुकुमार डारेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंटे कड़ी सिक्यूरिटी रख दी है और जिसने भी ये लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिये है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाते है और एकदम से धमाका मचाना चाते है इसके लावा आपको बता दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है 500 करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया ये फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलू और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नज़र आएंगे तो बॉक्स ओफिस प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अनुमाल लगाया जा सकता है कि अच्छे खासी ओपनिंग देगा हिंदी की अगर हम बात करें और 100% ओक्यूपेंसे रही थेटर्स में अगर पैंडिमिक सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटर्स में तो ये फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी ये 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोलें अलग भासाओं से जो बाकी भासाओं में रिलीज हो रही है उससे 60 करोड ये उक्युपाई कर ही लेगी इतना कलेक्शन ये कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में ये टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो 200 से 200 करोड ये फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो 20 करोड का ये Overseas Collection करेगी पहले दिन तो इस हिसाब से Lifetime Collection की हम बात करें तो वर्ड वाइड ये 500 करोड की कमाई कर सकती है Hindi Tamil Telugu से ये 300 करोड कमा लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम Total Lifetime Collection की बात करें 500 करोड की कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्मे हैं उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो वो हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि अलू की जितनी भी फिल्मे आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डव जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूज के मामले में भी और फैन फोलिंग काफी तगड़ी है इसके लावा उनके अपोजिट इसमें रश्मी का मनाना दजर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तो इतना तो ये तैह है कि ये फिल्म धमाल ही मचा पाएगी और सेंडल वुड जो लकड़ी होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाए जाएगा विजय सेतूपती इसमें होने वाले है एक और विलन का लाम सामने आचुका है वो है आरिया और आरिया अलु अर्जुन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुके है तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतजार है इस फिल्म कानी चाएगा अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली है रश्मिका दर्शकों को क्या इस नए किर्दा से बदल चाएगी अभी नीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलु अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूँ बॉलिकराद स्टूडियोज में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुश्पा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या आप तयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द ही अलु अरजुन की हिरोईं बनने जा रही है और दोनों की ये जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरन चीवी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर दिया था वही रश्मे का चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नेतरी 24 साल के सभी नेतरी ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबो के साथ सरीलेरू, निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रशमिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रशमिका ऐसे अवतार में दीखेंगी हमेशा ग्लामरस अनदाज में देखी गया भीनीज़री अब करनी जा रही है गाउकी गोरी का किरदार फिल्म में वे गाओं की एक गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नॉन ग्लामरस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंदरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल ट्रीनिंग भी ले रहे हैं वही केजी एफ की शीना यानी श्रीनिधी शिट्टी के बाद अब कन्नर व्यूटी भी चल पड़ी है तमल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं श्राइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में म्रुनाल ठाकों से पहले रश्मिका कुख फिल्म में म्रुनाल वाला किरदार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी हैं सुन्दर और टालेंटड आक्ट्रिस पर जी हा संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वर्य राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम औ अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुप गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या श्रीशक के साथ आईगी अभी त फिल्म से भी जुड़ गए है फिल्म पुषपा डारेक्टर सुकुमार अलुवार्जन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद है जिन्होंने कई तेलगू हिट गाने द प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरां म्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात ये है कि फि पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट पर सभी की शुरक्षा और साथ धानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माता उने जनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भंसाली की हिरोईन कहीं फिल अलो अर्जन स्टारर पुष्पा फिल्म की स्टोरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिडिमा अपनी बेहतर इंस फिल्म के साथ तेजी से पॉप्लिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्दर मेटर बजट हो इस एफर्ट का रेजल्टेन है कमाल का सिनेमा जिसके काफी चाहने वाले है तो हम सेफली ये कह सकते है कि कॉंटेन के मामले में अब बस बॉलियूट ही नहीं बल्कि साथ में ही कई डीजियनल सिनेमा भी रेस में आ चुके है और कई केसेस में तो बॉलियूट से बड़िया कॉंटेन परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साथ सिनेमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साथ स्टार्स की फैन फॉल्लेंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधर उधर ज्यादा ना भटक के सीध्यात हैं मुद्दे पर स्टाली स्टार अलू अर्जुन की और कनाडा क्रश रश्मी का मंदाना की फिल्म पुषपा रिलीज होने जा रही है और इस एक्सपेक्टेड इस त्रेलग फिल्म की एंटिसिपेशन आस्मान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेर सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे है एक लोरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपिसद रखी है पर जिस देश में इतनी creative audience हो वहाँ crazy theorist की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के plot को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की stories निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आये dive लगाते हैं कुछ ऐसी ही fictional tales में जो fans की देन है और plot इसी के round revolve करता है पुष्पा एक forest officer है और lead hero अलू अजुन का love interest है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना hero बदला लेने के लिए Red Sandalood की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो story पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहाँ वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानि अरजुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अरजुन और रश्मिका के केरेक्टर की तो पहले हैं से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फिक्ट होगा अरजुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाते हुए फोरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लूशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फोरस्ट में इसलिए अलु अरजुन खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चल जाता है अपने फोरस्ट प्रोजेक्ट पे काम करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते है पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे है अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एकसाइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हेलो फ्रेंड्स आप देखने हैं बोडिग्राफ स्टूडि पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत जादा एकसाइटेड हो गए अपने सूपरस्टार को बड़े पर देखने के लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत जादा पसंद भी उन्हें किया गया था और लुक के पीछे मेकप आर्टेस्ट और लुक डिजाइनर प्रतिशील सिंग का हाथ था जो कि बहुत सारी फिल्मों के लिए औरेडी अवार्ड जीत चुके हैं और प्रतिशील ने हैदर दो नौट आउट ठाकरे शिवाय हवाईजादा हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टेस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लुक देने के लिए प्रतिशील बहुत जादा मेहनत करी है उन्होंने और ये लोग सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अन्नाउंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हा पोस्टर है वो शेयर किया है और पीछे से आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुलाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे है और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुने से कैप् वो फिर से वही magic create करेंगे वहीं दोस्तों आपको बता दे पुष्पा एक action thriller फिल्म है और इसे direct करें है सुकुमार जो कि अलु अर्जुन के साल आर्या और आर्या 2 में भी उन्हें direct कर चुके हैं फिल्म में अलु अर्जुन के अलावा आपको विजय सेतु पती प्रकाश रा और वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी काओं में नजर आएंगे यह फिल्म लाल चंदन यानि की सैंडल वुर्ड जो लकडी होती है उसकी तसकरी पर अधारित है फिल्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द घूमती वही नजर आएगी दक्षडी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि की बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विज्य सेतु पती और अलू अर जुन एक दूसरे के आमने सामने होने वाले है यानि की खदना के अक्षन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतशार है पुष्पा का नीचे कमें सेक्षिन में जबर बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को यह फिल्म रिलीज होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है जल्दी से लिग डालिए नीचे कमें सेक्ष फ्रिलर फिल्म है जुसे डारेक्टर अलेखा सुकुमार ने है सुकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर प्रिड्यूसर एंड स्क्रीम राइटर है जो की प्रीडॉमिनेंटली तेगु सिनिमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की शरुआत आज राइटर की थ फिल्म में बतौर लीड अक्टर्स अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती, बाबू, प्रकाश राज, धननजे, सुनील, गिरीश उठमन और वेनिला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुश्पा को प्रोड्यूस मेतरी मुवी मेकर्स अन एस्सोसियेशन विद मुत्तम शेटी मीडिया के तहट प्रोड्यूस किया था फिल्म पुश्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कोरिंग के तहट रिलीस किया था फिल्म पुश्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिव डिफरेंसिस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और उनका next project सरेलेरू नेकेवारू फिल्म को साइग किया था जिसे डारेक्टा अनिल रवी पूरिस ने किया था बाद में अलु अरजुन ने project साइग क्या सुकुमार के साथ उनके फिल्म में as lead actor काम करके सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुश्पा थर्ड कोलाबोरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुश्पा को फॉर्मली लॉंच किया गया था औक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डारेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था केरला के आथी रैपिडली फॉल्स पर फिल्म पुश्पा का फर्स केडूल केरला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड 19 पैंडमिक की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतु पती बहुत चच्चा में थे फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदाना को एपरिल 2019 में अस लीड आक्टर कास्ट किया था और जगापती बेबी और प्रकास्ट राज को की रोल स्किल करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जुलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इश्यूस की वज़े से कननडा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्मक की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी दब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रास वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लौटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाद इस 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 इपात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हूं किंता कम कि गिनकर मारने के लिए यह कुछ टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एए स्वर मैं असाही हूं दूख लगती है तो पेट पर खाता हूं दीन दाती है तो जीवर सूता हूं और गुश्सा हता है तो प्रॉब कर रखता हूं करना खाता हूं कर दो पिए बाधा खाता हूं झाल झाल क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी भाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है यह ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में एसस राजा मॉली की फिल्म बाहु बली तब बिग्निक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वोर्जिन की और साथ में नाग एश्विन की फिल्म और सिधात अनंद की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म केजिएफ चांटर टू को भी बहुत धहमाकिदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार्ट 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्ट्रेस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकौन, तापसी पनू जैसी को जभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड मे वही सिल्क स्मिथा, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई, हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं, अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद हो रही हैं, और साथ ही साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी, रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था, ये क्रश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था, रश्मिका मंदाना एक के बाद ही बड़े बड़े हीरोस के साथ काम करके अपने कर करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेल गूत अमिल और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हाँ कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट होंगे सिधात मलहोतरा मगर हाल ही में सिधात मलहोतरा का करियर इतना स्मूद नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट क कानों में अलु अर्जुन की एक फिल्म आई अलु अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहां जा सकता है कि अलू अर्जुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीएटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश में का कि उस ख्वाइश की वजह से चली दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलू अर्जुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्ची चैक्टर है उन कि कमें जो कि नहीं आप जाई शेयर करें कब तक रेलीज होगी फिल्म पुष्पा केतने अवाद्स जीट चुकी है रश में का मंदना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है मिता है दिल से आप सब का स्वागत करती हूँ बॉलिगराद स्टूडियोस की आज की इस नई वीडियो में जहां हम बात करेंगे अपकमिंग फिल्म पुष्पा के बारे में तो दोस्तों आप इस वीडियो को एं तक जरूर देखे ताकि सारे अपडेट्स आप तक पहुँच सके और अगर अभी त सब्सक्राइब करें और बाकी वीडियोस चेक कर लीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के जैसा कि आप सब जाते हैं कि पुष्पाइक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लांगवज आक्षिन थ्रुला फिल्म है जिसको लिखा और डार कर रहे हैं सुकुमार इसे प्रडियोस किया है नवीन यरनेनी और वाई रभी शंगर ने जो माइत्री मुवी मेकर्स के असोसियेशन में मुट्टम से टी मीडिया से हैं अब दफिल्म स्टार अलु अर्जून आन रश्मी का मंदिना जबकि जगपती बाबू भी हैं प्रक इन सामने आ रही है ये दावा करते हुए कि फिल्म का टीजर अलु अर्जून के जनन दिन पर रिलीज किया जाएगा जो की 8 एप्रिल को होगा वर्तमान में निर्माता फिल्म के लिए रश्मिका मंदिना के हिस्से की शूटिंग कर रहे हैं और रश्मिका जो की प्रमुग महिला का किरदार निभाती नजर आएंगी वहाँ हर बार सेट से तस्वीर साजा करती रही है पिंक वला के रिपोस के अनुसार पुष्पा के दो स्कूट शूटिंग स्केडियूल्स पिछले महीने राप अप हुए थे और निर्माता उन्हें ट्विटर पर इसकी घोशना भी की थी उन्होंने लिखा था टीम पुष्पा ने नवेंबर 2020 और जिन्वरी 2021 के दोरान राम चोद्रपंग और मेर्दी मुली के एजेंसी छेतरों में दो बिजी स्केडियूल्स राप अप किये हैं अब हम अपने शूट में सहयोग और सहयोग के लिए आदिवासी और प पिटर पर लिखा वहीं अगर हम रश्मिका मंदना की अपकमिंग फिल्म की बात करें तो उस लिस्ट में पुष्पा के साथ साथ शामिल है मिशिन मंजू, अदवालू, मिकु जोहालू और सुल्तान ये सारी फिल्में 2020 में ही रिलीस होने वाली हैं दोस्तो अवास की बात करें तो हमारी इंडियन नाशनल क्रश यानि की रश्मिका मंदना नहीं अभी तक पाच अवास जीते हैं जो की है वही उन्हें 9 नॉमिनेशन में भी लिया गया था रश्मिका मंदना आज की डेट में उस लिस्त में भी शामिल होती है जो की महенही एक्ष्स के बारे में होती है तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं कि आरश्मे का अपना जादू बिखेर पाएंगे फिल्म में अपनी क्यूटनेस और होटनेस के साथ और अलो अर्जुन के साथ काम में उनकी फिल्म हिट होगी या फिर नहीं हमें कमेंट से इन कारोनों से हुई पुषपा फिल्म के शूट शीडियों में देरी क्या इस दिले की वज़ा से पुषपा की रिलीस डेट पर भी फर्क पर सकता है पॉली ग्रेट स्टूडियोज में आपका स्वागत है अलो अरजुन ने एक दो वड्स में ही पुषपा फिल्म के बारे में क्या अपडेट दी है फिल्म और टेलेविशन के फुल फॉर्म में काम करने का सिलचिला अभी दो तीन महीने पहले ही शुरू हुआ था कि अभी से ही इसमें आच्छाने आने लगी पड़ते हुए कॉवीट के इसे एक बार फिर से इंडिया के लिए सरदत बने हुए है और इसी कारण से काफी सारे मुवीज या तो थियेट्रिकल रिलिस को अभी के लिए स्किप कर चुकी है या फिर कर्डेंटली शूट हो रही ही फिल्म के शूट शीडियूल में गड़बरी हो गई है और कास्ट एंड क्रिव की सेफ्टी को मद्यनजार रगते हुए इन शीडियूल को अभी पोस्ट पॉन ही करने में मेकर्स ज्यादा तवाजो दे रहे है इसे दिले का शिकार हुई है अलो अर्जुन की पैन इंडिया रिलीस पुषपा इस फिल्म की शूट स्टार्ट हुए काफी टाइम तो हो चुका है पर अभी तक इस मैसिव प्रोजेक्ट के दो शीडियूल ही पूरे हो पाए थे अब जैसे ही इसका अगले शीडियूल की तयारी कास्ट इंड क्रियू ने शुडू की तो इनका रास्ता कास लिया कोडोना ने क्योंकि फिल्म काफी बरी स्केल पे बनाई जा रही है तो जाहिर सी बात है इसमें क्रियू भी काफी ज्यादा काम कर रहा है इसलिए इस दिले का असर सीधा इस फिल्म की रिलीस पे ज़रूर पढ़ने वाला है और मेकर्स के लिए रिलीस की डैडलाइन को पकर रखाना लटबग नामूंकिन सा हो जाएगा पर जैसे कि हम सब जानते हैं सुकुमार एक ऐसा डारेक्टर है जो शूट के मामले में कोई जलबाजी नहीं दिखाते इनका सिधान थी यही है ताइम चाहे जितना लग जाए पर हर काम होगा तसलिबक तो शूट तभी शूरू होगी जब कंडिशन थोड़ा कंट्रोल हो जाएगा फिर चाहे इस डिले की भरपाई फिल्म के रिलीज डेट को खिसका के ही क्यों ना करनी पड़े हाला कि रिलीज डेट पे मेकर्स तभी कुछ फाइनलाइस कर पाएंगे जब फिल्म के को रिलीज कर दे अब ये वाइदा पूरा होगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन अभी तक जो अपडेट हमें अलो की तरफ से मिला है वो तो मात्र तो तेलिगू वर्ड्स का है अब इसका क्या मतलब है ये हम अभी क्लियर कर देते हैं अलो अर्जु की लाइख की मतलब ये है कि शूट मस्थ तेजी से चल रहा है लेकिन इसी तेजी पERS लगा मफ लगने ही वाला है वजा है को दे भी से चल रही तो इसी बीच को नयाम का स्पीडब्रेकर सामने आ गया अब इसी कारण से स्पीड तो कम करनी ही पड़ेगी और यह ही करना भी पड़ा है पुश्पा फिल्म के मेकर को वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही साथ के सूपरस्टार अलू अर्जुन और रश्मी का वंदना के फिल्म पुश्पा की पहली जलक सामने आ गई है इसका खुलाशा करते हुए मेकरस ने एक धमाकेदार वीडियो श जा फिल्म के विलं को लेकर अपडिट सामने आया था मेकरस ने फिल्म वेलिन से फैंस को इंट्रोड्यूस करा दिया जहां बता गीकि कि इस फिल्म में नैशनल अवार्ड विनर मलियालाम एक्टर فहाद फदल फिल्म में विलन के करेक्टर निभाएंगे स्क्रिन पर अलू अर्जुन और फाहद की टककर देखने लाइक होगी दोस्तो बात करें फर्स्ट लुक की तो वीडियो में देखने को मिला कि इसमें कोई एक वेक्ती जंगलों के बीच भाग रहे जिसके दोनों हाथ पीछे हैं, हाथों में रसी बन दिये और पूरा चैरा लाल कपड़े से ढखा हुआ है अगर बैक्ग्राउंड स्टोरी की बात करें तो ऐसा लग रहा है कि शायद अलू अर्जुन पुलिस वालों से बचकर भाग रहे हैं अब ये सीन में ऐसा क्या हुआ है कि अलू अर्जुन भाग रहे हैं और उनकी चेहरे पर रेड कलर का ये कपड़ा क्यों है तो दोस्तों पता चलेगा जब फिल्म 13 अगस्त को रिलीज होगी आपको बताते कि इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे हैं सूकुमार ये फिल्म 13 अगस्त को तेलगू, तमिल, हिंदी, कनर और मल्यालम में रिलीज होने वाली है इसे प्रोड्यूस करें मैत्री मुवी मेकर्स और मुट्टू सेटी दोस्तों बात करें मेकर्स की फिल्म की तो उनका कहना है कि इस फिल्म को पैन इंडिया को ध्यान में रखते हुए और उनके ओडियंस को ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहा है ताकि इसका आनंद सभी लेंग्विजिस के दर्शक उठा सके क्योंकि इस फिल्म से अलू अर्जुन मैसिव स्टार पावर है इसलिए में पूरा विश्वास है कि इसकी कहानी को ज्यादा लोग पसंद करेंगे पुश्पाफ फिल्म की कहानी एक एक एक्शन एंटर्टेनिंग स्टोरी है जिसके जरीए दर्शों को फ्रेस और जबरदस्ट कॉनसेप्ट देखने को मिलेगा वेल दोस्तों देखा जातों अलू अरजुन की जितने भी फिल्में होती है काफी फ्रेश और काफी डिफरेंट होती है और जब उन फिल्मों में अलू अरजुन का तड़का लगता है तो फिल्म और धहमाकेदार हो जाती है तो दोस्तों आपको कैसे लगा ये फिर्स्ट ग्लिम्प आफ पुश्पफ फिल्म नीचे गमेंड बॉक्स में अपनी अपनी राइश एकनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किनता कम गिन कर मारने के लिए ये पुछ टाइटिंग थोड़ी है ऐसा कौन सा खारण था जिसकी वज़े से पुश्पा मूवी से विजे सेतु पती की एक्जिट हो गई और उनकी जगव कौन लेने वाले हैं साउट स्टार अलू अज़न की नेक्स्ट फिल्म पुश्पा के लिए सभी लोग काफी एक्साइट हैं और ये जानना चाहते हैं कि 2020 की हिट अल्ला वईकुंठ पुरा मलू के बाद वो क्या कुछ नया लेकर आ रहेंगे इनके रोल के बारे में हमें जादा कुछ पता नहीं लेकिन हीरो विरोन के अलावा एक और इंपॉर्टेंट रोल होता है स्टोरी में जी हाँ वो है विलन का तो जी विलन के रोल के लिए भी मेकर्स ने एक अगड़ा कंटेंडर पहले चुना था जो की थे विजय सेतुपती और सीरिसली एक ऐसे अक्टर है जो साइड रोल में होके भी में एक्टर की परफॉर्मेंस पो डॉमिनेट कर देते हैं और दिली तमन्ना तो यही थी कि काश यही होते फिल्म में विलन पर मेकर्स को इन्हें हटाना पड़ा और इसके रिगार्डिंग रीजन्स भी देते हैं अलागार्ण यह ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला देगा तुम जड़ा सा खून देंकर इतुना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसके कोई की मत नहीं है जिसका तिल पतर का उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादू बेटों की तभी नहीं है इस मलक इमेटी उचके उन से नहीं हुए उनने एक राक्चस को तो दबोच हुए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा गए अशुआ को इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया ना कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला दिया तुम जड़ा सा खून दिक कर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसके कोई की मत नहीं है जिसका तिल प्तर का उसको फरक नहीं पड़ता लुस्तान में बहादर वेटों की तवी नहीं है इस मलक इमिटी उनके खून से बहना है इस तो तो दो बोच लिया लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लिए इसा कुछ हुआ है जो नक कभी देखा गया तक अभी सोचानी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इपलादे तुम जरा साथ खून देंकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद उत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेगार है इसकी कोई कीमत नहीं है आप जिसका दिर पफरका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तमी लिए है इस मलक की मिट्टी उटके खून से नहाई ही है उनने एक राक्षस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लिए झाल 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 झाल